नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चरणप्रीत, आप देख रहे हैं Automation Training Hindi. ये हमारा VFD training course का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट के अंदर मैं आपको बेसिक ऑफ vfd, vfd क्या होता है, कैसे काम करता है, वो सारी चीज़ें बता चुका हूँ और वो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे पड़ा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले एक बार उसको वीडियो को देख लीजिए, तो आपको यहाँ पे चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर होंगी। तो आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे types of vfd, कि vfd कितने टाइप के होते हैं, पैरामीटर ऑफ vfd, कि vfd के अंदर कौन से कौन से पैरामीटर हमें सेट करने होते हैं, और vfd के फॉल्ट के बारे में कि फॉल्ट टर्मिनल को vfd के कैसे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे vfd types के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं vfd के टाइप से। देखिए बेसिकली vfd को दो टाइप्स के अंदर डिवाइड किया जा सकता है, एक तो अकॉर्डिंग टू इनपुट फेस और दूसरा अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज। कि अकॉर्डिंग टू इनपुट फेस आपकी एक vfd की टाइप होगी और अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज आपकी vfd को एक टाइप से क्लासीफाई किया जा सकता है। तो सबसे पहले देखते हैं अकॉर्डिंग टू इनपुट फेस कितने टाइप की vfd होती हैं। तो अकॉर्डिंग टू इनपुट फेस देखिए दो टाइप की vfd होती हैं, एक तो सिंगल फेस इनपुट और दूसरी three phase input. Single phase input के अंदर हम सिंगल फेस इनपुट देते हैं, थ्री फेस इनपुट के अंदर हम थ्री फेस की सप्लाई देते हैं। तो सिंगल फेस जो इनपुट होती है उसके अंदर हमारा क्या रहता है, जो vfd है उसके अंदर हम 220 वोल्ट सिंगल फेस की सप्लाई देते हैं और जो आउटपुट में हमें थ्री फेस आउटपुट मिलता है जिससे हमारी मोटर ऑपरेट होती है। जैसे अभी आपको ये vfd दिखाई दे रहा होगा, इस vfd के अंदर एक, दो, तीन, चार, पाँच टर्मिनल दिए गए हैं पावर के, और ऊपर की तरफ जो ये देख रहे हो ये कंट्रोल टर्मिनल है। यहाँ पे जो पहले वाले दो टर्मिनल हैं ये इनपुट के लिए हैं और ये दो किसके लिए हैं, सिंगल फेस इनपुट के हैं। हम यहाँ पे सिंगल फेस 220 वोल्ट सप्लाई देंगे vfd की, जिससे पावर ऑन हो जाएगी। आखिरी जो तीन टर्मिनल हैं इनसे हमें तीन फेस मिलेंगे जिससे कि हमारी मोटर ऑपरेट होगी, थ्री फेस की एक मोटर को हम चला सकते हैं। तो ये होता है सिंगल फेस इनपुट, जिसके अंदर हम vfd को चलाने के लिए सिंगल फेस इनपुट सप्लाई देते हैं। यहाँ पे एक दूसरे टाइप की vfd दिखाई गई है दूसरे में की, यहाँ पे भी आप देखिए आपको पांच टर्मिनल दिखाई देंगे, ये आपको पांच टर्मिनल दिखाई दे रहे होंगे। तो पहले दो टर्मिनल में हम क्या देंगे, अपनी सिंगल फेस इनपुट की सप्लाई दे देंगे, आखिरी के तीन टर्मिनल से तीन वायर उठा के मोटर पे जोड़ देंगे जिससे कि हमारी मोटर ऑपरेट होगी। तो ये था सिंगल फेस इनपुट vfd की, जिसके अंदर जो सप्लाई है हमारी वो क्या रहती है, सिंगल फेस रहती है। अब देख लेते हैं थ्री फेस इनपुट की, कि थ्री फेस इनपुट के अंदर हमारी vfd रहती है, उसके अंदर हम थ्री फेस सप्लाई देते हैं। जैसे आपको ये vfd दिखाई दे रही होगी, यहाँ पे आपको आर एस टी ये तीन जो है इनपुट के टर्मिनल है, यहाँ पे हम इनपुट सप्लाई देंगे अपनी, यहाँ पे आर वाई बी तीन फेस दूंगा मैं, और आगे आपको दिख रहा होगा यू वी डब्ल्यू, इनसे मैं क्या करूँगा, तीन वायर उठा के मोटर पे जोड़ दूंगा जिससे कि मेरी मोटर ऑपरेट होगी। तो ये है three phase input supply VFD के अंदर, जिसमें हम इनपुट में क्या देते हैं, थ्री फेस देते हैं। देखिए vfd से आउटपुट हमें हमेशा थ्री फेस ही मिलेगी, क्योंकि जो VFD का इस्तेमाल किया जाता है इंडस्ट्री के अंदर, वो थ्री फेस इंडक्शन मोटर के लिए किया जाता है। तो आपकी जो सिंगल फेस और थ्री फेस हो सकता है, वो सिर्फ इनपुट साइड हो सकता है, आउटपुट साइड हमेशा क्या रहेगा आपका, थ्री फेस आउटपुट का रहेगा। चलिए अब अगला देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज कि अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज कितने टाइप के VFD हमारे होते हैं। देखिए इसको भी दो टाइप से क्लासीफाई किया जा सकता है, एक तो हमारा फेस टू फेस 220 वोल्ट और दूसरा फेस टू फेस 415 वोल्ट। कि जो हम वोल्टेज की सप्लाई देंगे VFD में इनपुट में, वो कितनी हो सकती है हमारी 220 वोल्ट भी हो सकती है, वो हमारी 415 वोल्ट भी हो सकती है। तो दोनों टाइप के आपको VFD देखने को मिल सकते हैं, जिसमें हम 220 वोल्ट फेस टू फेस और फेस टू फेस 415 वोल्ट दे सकते हैं। तो इसके अंदर क्या होगा, हमारी जो VFD होगी यहाँ पे हम कितनी सप्लाई देंगे, थ्री फेस इनपुट देंगे और यहाँ से हमें थ्री फेस आउटपुट मिल जाएगा। जो थ्री फेस इनपुट होगा अगर वो 220 वोल्ट हुआ तो उसके अंदर हमारा कितना होगा, 110 वोल्ट हर एक फेस के अंदर आ रहा होगा। अगर थ्री फेस कितना हुआ, 220 वोल्ट हुआ तो हमें कितना आ रहा होगा, हर एक फेस के अंदर वोल्टेज 110 वोल्ट आ रहा होगा। इसके अंदर क्या होता है देखिए, ये आपको पता ही होगा, बिल्कुल बेसिक है कि थ्री फेस के अंदर हमारा क्या रहता है। मान लीजिए मेरी ये थ्री फेस सप्लाई है, इसके अंदर हर एक फेस के अंदर अगर 110 वोल्ट है, हर एक फेस के अंदर कितनी वोल्टेज आ रही है, 110 वोल्टेज आ रही है, तो ये फेस टू फेस वोल्टेज कितनी होगी, 220 वोल्ट हो जाएगी। तो जो 220 volt phase to phase input VFD है उसके अंदर एक फेस के अंदर कितनी सप्लाई आ रही होगी, 110 वोल्ट सप्लाई आ रही होगी। और जो अगला आपका होगा थ्री फेस इनपुट के अंदर 220 वोल्ट हर एक फेस के अंदर जब आ रहा होगा तो आपका कितना होगा, 415 वोल्ट होगा। मान लीजिए मेरे यहाँ पे हर एक फेस के अंदर अब 215 वोल्ट आ रही है, जो हमारा इंडिया के अंदर स्टैंडर्ड रहता है, ये 215 वोल्ट के तीन फेस हैं हमारे, तो इसके अंदर जो फेस टू फेस सप्लाई है वो कितनी हो जाएगी, 415 वोल्ट हो जाएगी। तो एक तो वोल्टेज का स्टैंडर्ड ये है कि हम 110 वोल्ट के तीन फेस दें तो 220 वोल्टेज हो जाएगी, और दूसरा ये है कि 220 वोल्ट के तीन फेज दें तो कितनी हो जाएगी, 415 वोल्ट हो जाएगी। तो ये दो टाइप की VFD रहती हैं कि फेस टू फेस 220 वोल्ट और फेस टू फेस 415 वोल्ट या 440 वोल्ट। देखिए ये कहाँ पे होता है, ऐसा क्यों है कि 220 वोल्ट है 415 वोल्ट भी है? देखिए इसलिए है क्योंकि अलग अलग रीजन के अंदर अलग अलग वोल्टेज के स्टैंडर्ड यूज़ किए जाते हैं। कुछ कंट्री ऐसी हैं जिसमें फेस टू फेस वोल्टेज कितनी आती है, 220 वोल्ट आती है। अब जैसे हमारा इंडिया है, इंडिया के अंदर हमारी जो फेस टू फेस वोल्टेज आती है वो 415 वोल्ट आती है। आपके घरों के अंदर जो पावर आ रही है वो 220 वोल्ट का सिंगल फेस होता है, और जब उस फेस टू फेस को चेक करते हैं, दो फेस के बीच में वोल्टेज को चेक करते हैं तो वो कितनी हो जाती है, 415 या 440 वोल्ट हो जाती है। तो अलग अलग रीजन के अंदर अलग अलग वोल्टेज का स्टैंडर्ड यूज होता है, इसलिए VFD भी अलग अलग वोल्टेज के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। जहाँ पे 220 वोल्ट के थ्री फेस हैं वहाँ पे 220 वोल्ट के लिए इनपुट यूज़ किया जाता है, जहाँ पे 415 है वहाँ पे 415 के लिए यूज़ किया जाता है। अब आप कहोगे जी जो इंडिया के अंदर तो जब 415 वोल्ट होता है तो फिर यहाँ पे 220 वोल्ट की सप्लाई की क्यों आती हैं? देखिए ऐसा होता है कि बहुत सारी जो मशीन है हम बाहर से वो इंपोर्ट करते हैं, दूसरे दूसरी कंट्री से वो आती हैं। अब उन कंट्री के अंदर अगर 110 वोल्ट की सप्लाई यूज़ होती है तो वो क्या कर देते हैं, बीच में एक ट्रांसफार्मर डाल देते हैं जिसमें हम यहाँ पे अपनी जो 415 वोल्ट आ रही होती है उस थ्री फेस को इन कर देते हैं। ये ट्रांसफार्मर क्या करता है, स्टेप डाउन करके इस थ्री फेस को 220 वोल्ट फेस टू फेस वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है और फिर इससे जो हमारी VFD है वो ऑपरेट होती है। तो हमें ये चीज़ इंश्योर कर लेनी होती है जब भी हम काम कर रहे होते हैं मशीन पे कि हमारी जो VFD की इनपुट है वो कितने टाइप की है। आप ऐसा मत सोच के चलिए कि इंडिया में थ्री फेस 415 वोल्ट आती है तो VFD के अंदर भी 415 वोल्ट ही जारी होगी। पता चला उसके अंदर एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा के 220 वोल्ट फेस टू फेस का VFD यूज कर रखा हो और आप 220 वोल्ट की एक ड्राइव लेके आए और आपने उसके अंदर 415 वोल्ट की सप्लाई दे दी, तो हो सकता है कि आपकी VFD डैमेज हो जाए, या डैमेज नहीं होगी तो हो सकता है कि वो पूरा प्रॉपर काम ना करे, उसके अंदर फॉल्ट वगैरह आ जाए। चांसेस है कि आपकी VFD डैमेज ही हो जाएगी। तो आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है जब भी आप VFD पे काम करो। VFD के ऊपर एक नेम प्लेट रहता है, उस नेम प्लेट से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन निकाल लेनी है कि ये VFD कौन से टाइप की है, सिंगल फेस है या थ्री फेस है, और जो इनपुट है फेस टू फेस वोल्टेज है वो कितनी है, फेस टू फेस 220 वोल्ट है या फेस टू फेस 415 वोल्ट है। ये आपको पूरा प्रॉपर इंफॉर्मेशन निकाल के उसी के अकॉर्डिंग अपनी VFD को पावर सप्लाई देनी है। और वोल्टेज से रिलेटेड VFD के अंदर पैरामीटर भी होते हैं, वही पैरामीटर आपको सेट करने हैं कि इनपुट वोल्टेज के अंदर मैं कितनी सप्लाई इसको दे रहा हूं, फिर ये आपकी VFD पूरा प्रॉपर काम करेगी, नहीं तो आप कोई भी अलार्म या फॉल्ट वगैरह VFD के अंदर फेस कर रहे होंगे, देख सक, देखने को मिल सकता है आपको। तो ये था VFD के टाइप्स के बारे में। दो टाइप की VFD होती हैं, एक तो सिंगल फेस और एक थ्री फेस, और अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज भी दो टाइप की होती हैं, 220 वोल्ट और 415 वोल्ट। अब देख लेते हैं कि VFD करती क्या है, VFD को लगाते क्यों हैं। देखिए जो बेसिक कंट्रोल होता है VFD का, VFD क्या करती है, एक तो मोटर की स्पीड को कंट्रोल करती है, जो इंडक्शन मोटर होती है उसकी स्पीड को कंट्रोल करती है। अगर मेरे को कहीं पे ऐसी एप्लीकेशन है जहां पे मेरे को स्पीड को कम ज़्यादा करना है, अपने अकॉर्डिंग स्पीड को कंट्रोल करना है, तो मैं क्या लगाऊंगा, वहां पे VFD लगाऊंगा। दूसरा, टॉर्क को कंट्रोल करती है। मान लीजिए मेरे को कहीं इनिशियल टॉर्क ज़्यादा चाहिए कि जैसे ही मोटर मेरी रन करे जीरो आरपीएम से स्टार्ट हो, उसको टॉर्क ज़्यादा चाहिए, कुछ हैवी लोड मेरा मोटर के साथ अटैच है और वहां पे मेरे को टॉर्क ज़्यादा चाहिए, तो भी हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, VFD की जरूरत पड़ेगी। तो VFD के बेसिक जो है वो दो काम है, एक तो क्या मोटर की स्पीड को कंट्रोल करना और दूसरा मोटर के टॉर्क को कंट्रोल करना। अब ये काम VFD कैसे करती है उसके बारे में हम मैं आपको बताऊंगा, और इसके अकॉर्डिंग कितने टाइप की VFD होती है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि VFD ये काम कैसे करती है, स्पीड और टॉर्क को VFD कैसे कंट्रोल करती है। ये चीज़ समझने से पहले हम समझते हैं इंडक्शन मोटर को, क्योंकि VFD किसको कंट्रोल करती है? इंडक्शन मोटर को कंट्रोल करती है। अब यहाँ पे हमें इंडक्शन मोटर के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब हम VFD को लगाते हैं तो हमें कुछ पैरामीटर मोटर से रिलेटेड भी VFD के अंदर डालने होते हैं कि आपकी VFD की रेटिंग कितनी है, VFD का स्लिप कितना है आपका। तो वो सारे पैरामीटर आपको कहाँ से मिलेंगे? मोटर से ही मिलेंगे। इसलिए हमें मोटर की भी जानकारी होनी चाहिए कि मोटर की हमें ये जो डिटेल है VFD पैरामीटर के अंदर डालनी होती है, ये कैसे मिलेगी और इसका क्या मतलब होता है, तो थोड़ा सा उसको देखते हैं। तो देखिए इंडक्शन मोटर आप सभी ने देखी होगी। इंडक्शन मोटर के अंदर हमारा क्या काम होता है? इंडक्शन मोटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट कर देती है। इंडक्टर इंडक्शन मोटर क्या करती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। अब एक इंडक्शन मोटर के पार्ट्स की बात करूं मैं तो ये बेसिक पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे होंगे इंडक्शन मोटर के। इसके अंदर एक क्या रहता है हमारा, एक स्टेटर रहता है जिसके अंदर वाइंडिंग रहती है। इस स्टेटर की वाइंडिंग में हम थ्री फेज सप्लाई देते हैं जिससे मैग्नेटिक फील्ड बनता है। उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ये जो रोटर है ये हमारा रोटेट होता है। ये जो बैरिंग वगैरह और हाउसिंग वगैरह दिखाई दे रही है आपको, ये इसके सपोर्टिंग पार्ट है जिससे कि ये रोटर पूरा प्रॉपर ईजिली रोटेट हो पाए। ये कूलिंग फैन रहता है जो मोटर को कूल करता है, कूल करने के लिए हवा फेंकता है जिससे हमारी मोटर कूल होती है। तो ये एक बेसिक इंडक्शन मोटर है। इसके बारे में I hope सभी को पता ही होगा कि क्या होता है। स्टेटर होता है, स्टेटर में थ्री फेज वाइंडिंग रहती है जहाँ पे हम अपनी सप्लाई देते हैं, मैग्नेटिक फील्ड बनता है, मैग्नेटिक फील्ड से हमारा रोटर रोटेट होता है जिसकी वजह से हमारी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो मैकेनिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। तो ये था बेसिक होता है, होता क्या है एक इंडक्शन मोटर के अंदर। अब इसके अंदर जो सबसे मेन बात है मोटर की स्पीड। देखिए जब मोटर की स्पीड होती है इंडक्शन मोटर के अंदर, ये जो हम इसके अंदर सप्लाई देते हैं, जो भी इनपुट देते हैं, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जो स्पीड होती है वो क्या होती है? Directly proportional to frequency. मान लीजिए मेरे को इंडक्शन मोटर के अंदर स्पीड को कंट्रोल करना है तो मेरे को किसको कंट्रोल करना पड़ेगा? फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करना पड़ेगा। VFD भी यही करती है, इसलिए इसको वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव बोला जाता है। ये फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करके इंडक्शन मोटर की स्पीड को कंट्रोल करती है। क्यों? क्योंकि इंडक्शन मोटर के अंदर जो स्पीड होती है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है सीधा संबंध। अगर मैं फ्रीक्वेंसी को बढ़ाऊंगा इंडक्शन मोटर की इनपुट के अंदर तो मेरी जो इंडक्शन मोटर की स्पीड है वो भी बढ़ जाएगी। अगर मैं फ्रीक्वेंसी को कम करूंगा तो मेरी इंडक्शन मोटर की स्पीड है वो भी कम हो जाएगी। तो जो इंडक्शन मोटर के अंदर है फ्रीक्वेंसी और स्पीड, उनका क्या है आपस में सीधा संबंध है। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो मोटर की स्पीड भी बढ़ेगी और अगर फ्रीक्वेंसी कम होगी तो मोटर की स्पीड भी कम होगी। इसी प्रिंसिपल को यूज करके जो VFD है, इन्वर्टर है, वो क्या करता है? इंडक्शन मोटर को कंट्रोल करता है, उसकी स्पीड को कंट्रोल करता है।
तो I hope आपको ये थोड़ा सा बेसिक समझ में आया होगा कि इंडक्शन मोटर क्या होती है और VFD कैसे इसकी स्पीड को कंट्रोल करता है। अब देखिए इंडक्शन मोटर के अंदर हमारे जो रहता है वो मेन दो पार्ट रहते हैं, एक तो हमारा स्टेटर और दूसरा हमारा रहता है रोटर। स्टेटर के अंदर हमारा क्या बनता है, मैग्नेटिक फील्ड बनता है जब हम सप्लाई देते हैं। देखिए जो ये स्टेटर है इसके अंदर जब मैं सप्लाई दूंगा तो ये north, north pole south pole north pole south pole, इस तरीके से इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है। और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है थ्री फेस का जो हमारा फेस एंगल है वो चेंज होता रहता है, वो अलग अलग रहता है हमारा। तो इस वजह से ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये रोटेटिंग होता है इस स्टेटर के अंदर, और इस रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इस तरीके से ये जो मैग्नेटिक फील्ड है हमारा इंडक्शन मोटर के, उस इंडक्शन मोटर के अंदर जो स्टेटर होता है उसमें रोटेट होता रहता है। जो थ्री फेस के हमारी सीक्वेंस चेंज होती रहती है उसकी वजह से ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये इस तरीके से रोटेट होता रहता है। इसी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो हमारा रोटर है वो भी मोटर के अंदर घूमता है। जो ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या होता है, हमारा रोटर मोटर के अंदर घूमने लग जाता है। ये मैग्नेटिक फील्ड किस वजह से बनता है, दो जब थ्री फेस इनपुट मोटर के अंदर देते हैं उस थ्री फेस इनपुट की वजह से ये जो वाइंडिंग स्टेटर की दिखाई दे रही है आपको, इस वाइंडिंग के अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है। और मैग्नेटिक फील्ड का मतलब क्या है, मैग्नेट बनना। मैग्नेट के अंदर क्या होता है, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है, वो सेम मैग्नेट यहाँ पे बन जाता है। ये magnetic field rotating in nature होता है, ये घूमता रहता है। इसी घूमते हुए मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हमारा जो रोटर है वो घूमने लग जाता है। तो ये इंडक्शन मोटर का बेसिक प्रिंसिपल है कि इंडक्शन मोटर घूमती कैसे है। अब देखिए इंडक्शन मोटर के अंदर जो रोटेशनल स्पीड होती है, रोटर की जो रोटेशनल स्पीड है उसको आप इस फार्मूले से ड्राइव कर सकते हो। ये आपको एक फार्मूला दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, इससे मैं क्या कर सकता हूँ, जो रोटेशनल स्पीड है इंडक्शन मोटर की कि कितनी होगी वो मैं निकाल सकता हूँ। 120 यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू है, ये फार्मूला को ड्राइव करने के लिए 120 कांस्टेंट यहाँ पे लगाया गया है, ठीक है। ये कांस्टेंट रहेगा, ये कभी भी चेंज नहीं होगा। इसके बारे में ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है कहाँ से आया 120 ही क्यों लिया, क्योंकि ये जो फार्मूला है जब इसको प्रूव ऑन किया जा रहा था तो उस टाइम पे ये एक कांस्टेंट वैल्यू 120 यहाँ पे रखी गई थी। ये स्टैंडर्ड है, आपको हमेशा यहाँ पे कितना ही लेना है, 120 ही लेना है। तो 120 मल्टीप्लाई बाय फ्रिक्वेंसी की जो आपकी इनपुट आ रही है उसकी आपकी फ्रिक्वेंसी कितनी है। मान लीजिए जो थ्री फेस वोल्टेज मैं VFD पे दे रहा हूँ, इसकी जो ये इनपुट सप्लाई मेरी है इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है वो यहाँ पे मेरे को डाल देनी है इस फार्मूला के अंदर। 120 multiply by frequency of input signal और divided by number of poles, ये आपको मिलेगा मोटर से। जो इंडक्शन मोटर होती है उसके ऊपर एक नेम प्लेट लगी होगी, वहां पे आपको डिटेल मिल जाएगी कि ये जो मोटर है वो कितने पोल्स की मोटर है। अगर ये नेम प्लेट नहीं है तो ये जानकारी मिलने का कोई तरीका नहीं है, आपको ये इंफॉर्मेशन मोटर की प्लेट से ही लेनी पड़ेगी, या फिर आपने रिवाइंड वगैरह करवाई है, वाइंड वगैरह करवाई है, जिससे जिसने उसको किया है उससे आप पूछ सकते हो कि आपने कितने पोल की मोटर बनाई है, तो वहाँ से आपको ये जानकारी मिल जाएगी नंबर ऑफ पोल्स। अब देखिए एक जो मोटर है उसके अंदर ये हमेशा फिक्स रहेंगे नंबर ऑफ पोल्स, ये कभी चेंज नहीं होंगे। तो 120 है इस फार्मूले के अंदर, ये भी फिक्स रहेगा हमेशा, और नंबर ऑफ पोल्स जो आपके मोटर जिसके लिए आप निकालोगे वो भी एक मोटर के लिए आपके लिए फिक्स रहेंगे। मोटर आपकी दो पोल की भी हो सकती है, आपकी चार पोल की भी हो सकती है, तो जिस भी पोल की मोटर है वो यहाँ पे आपका आ जाएगा। और फिर multiply by one minus slip, ये स्लिप क्या होता है इसके बारे में आपको बताऊंगा। स्लिप बेसिकली क्या है, जो हमारी स्पीड है, जो मैग्नेटिक फील्ड की रोटेट करने की स्पीड है और जो रोटर की स्पीड है उसके डिफरेंस को स्लिप बोलते हैं। ये क्या होता है अभी मैं आपको आगे समझाऊंगा सारी चीज़ें। आप सिर्फ इतना समझिए कि अगर आपको किसी इंडक्शन मोटर की स्पीड निकालनी है, रोटेशनल स्पीड निकालनी है कि ये मोटर कितनी स्पीड से घूम रही है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है 120 मल्टीप्लाई बाय फ्रीक्वेंसी, जितनी फ्रीक्वेंसी पे वो चल रही है। मैं यहाँ पे आपको एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। मान लीजिए 120 और मान लीजिए अभी जो मोटर की फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्स है, मैं यहाँ पे 50 डाल दूंगा और वो मान लीजिए मेरी चार पोल की मोटर है तो मैं चार पोल यहाँ पे डाल दूंगा और यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय साथ में वन माइनस स्लिप, जो भी उस मोटर की स्लिप की वैल्यू है वो यहाँ पे मैं डाल दूंगा। और इस सारी कैलकुलेशन से मेरे पास जो मोटर की स्पीड है वो निकल आएगी कि इस मोटर के जो आरपीएम है वो कितने हैं, राउंड पर मिनट कितने आरपीएम पे घूम रही है। तो ये मोटर की रोटेशनल स्पीड निकालने का फार्मूला है। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ मोटर के अंदर पैरामीटर के अंदर डिफाइन करना पड़ जाता है कि कितनी स्लिप है, कितना आपका क्या क्या मोटर के जो आरपीएम रहने वाले हैं वो क्या है पूरे स्मूथ ऑपरेशन के लिए। तो अब ये सारी चीज़ें एक बार देख लेते हैं कि रोटेशनल स्पीड क्या होती है, सिंक्रोनस स्पीड क्या होती है, स्लिप क्या होता है। ये जो टर्म्स मैंने आपके सामने नहीं नहीं बोली हैं। देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया स्लिप, यहाँ पे एक स्लिप लिखा हुआ है कि ये स्लिप क्या है। बाकी तो सारी चीज़ें कांस्टेंट आपको मिल ही जाएगी, 120 ऐसे ही रहेगा। फ्रीक्वेंसी आप खुद से सेट करोगे, जितनी फ्रीक्वेंसी आपको सेट आपने कर रखी होगी ड्राइव के ऊपर सेट, वो फ्रीक्वेंसी आप यहाँ पे डाल दोगे। नंबर ऑफ पोल्स आपको मोटर से मिल जाएगा कि कितने पोल की मोटर है। अब बचता है आपका स्लिप, कि आपको स्लिप कैसे निकालोगे। देखिए स्लिप क्या होता है, स्लिप होता है difference between the synchronous speed synchronous speed and the rotor speed. Synchronous speed किसकी? मैग्नेटिक फील्ड की। जो मैग्नेटिक फील्ड हमारा रोटेट होता है, मैंने आपको बताया था कि इंडक्शन मोटर के अंदर क्या होता है, स्टेटर होता है, स्टेटर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनता है, वो मैग्नेटिक फील्ड हमारा रोटेटिंग इन नेचर होता है, वो रोटेट होता है। तो उस मैग्नेटिक फील्ड की घूमने की जो स्पीड है उसको क्या बोलते हैं, सिंक्रोनस स्पीड। जो मैग्नेटिक फील्ड के घूमने की स्पीड है उसको क्या बोलते हैं, सिंक्रोनस स्पीड। और जिस स्पीड से रोटर घूम रहा होता है उसको बोलते हैं रोटर स्पीड। तो कुछ लॉसेस के कारण जो सिंक्रोनस स्पीड है, जो मैग्नेटिक फील्ड को घूमने की स्पीड है और जो रोटर की स्पीड है, कुछ लॉसेस के कारण वो कम होती है। इसका जो डिफरेंस है सिंक्रोनस स्पीड का और रोटर स्पीड का, उसको बोलते हैं हम स्लिप। और रोटर स्पीड क्या होती है, सिंक्रोनस स्पीड से कम होती है। क्यों कम होती है? कुछ लॉसेस मोटर के मोटर के अंदर कुछ लॉसेस हो रहे होते हैं, उसकी वजह से जो रोटर की स्पीड है वो हमारी कम हो जाती है। और इन दोनों के डिफरेंस को बोला जाता है स्लिप। अब सिंक्रोनस स्पीड मैं आपको बता ही चुका हूँ, synchronous speed is the speed of rotation of the magnetic field, कि जो स्टेटर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड रोटेट हो रहा है उसकी रोटेट होने की जो स्पीड है उसको क्या बोलते हैं, सिंक्रोनस स्पीड। और रोटर स्पीड क्या है, the speed of three phase induction motor rotor की, कि जो इंडक्शन मोटर के अंदर रोटर लगा हुआ है, जो इंडक्शन मोटर की स्पीड है उसको बोलते हैं रोटर स्पीड। और इन दोनों स्पीड के डिफरेंस, सिंक्रोनस स्पीड और रोटर स्पीड का डिफरेंस क्या होता है, स्लिप होता है हमारा। तो यहाँ पे इस दोनों स्पीड, स्पीड, स्पीड का डिफरेंस आप निकाल के वन माइनस कर दोगे स्लिप के अंदर, तो आपका जो रोटेशनल स्पीड ऑफ मोटर है वो निकल आएगा। ठीक है जी, अब आगे चलते हैं, इसको थोड़ा सा और समझ लेते हैं। देखिए ये मेरे पास मोटर है, ये मेरे पास स्टेटर है और ये मेरे पास रोटर है। अब ये जो स्टेटर है इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड घूमता है, ये इस मैग्नेटिक फील्ड की जो घूमने की स्पीड है इसको क्या बोलते हैं, सिंक्रोनस स्पीड बोलते हैं। ठीक है जी, और ये जो रोटर है ये जिस स्पीड से घूमता है इसकी घूमने की स्पीड को क्या बोलते हैं, रोटर स्पीड बोलते हैं। सिंक्रोनस स्पीड ज़्यादा होती है किससे, रोटर स्पीड से। क्यों? क्योंकि कोई मोटर के अंदर कुछ हमारे लॉसेस होते हैं, उन लॉसेस की वजह से जो हमारी रोटर की स्पीड है वो सिंक्रोनस स्पीड से कम हो जाती है। इन दोनों का डिफरेंस हमारा कहलाता है स्लिप। अब मोटर के ऊपर आपको मोटर की स्पीड मिल जाएगी, मोटर के ऊपर आपको क्या मिल जाएगी, मोटर के आरपीएम मिल जाएँगे और उसकी सिंक्रोनस स्पीड भी मिल जाएगी उसकी नेम प्लेट पे ही। अगर आपको ये दोनों चीज़ें नहीं मिल रही तो आपको डायरेक्ट स्लिप लिखा मिल जाएगा कि जो मोटर का स्लिप है वो कितना है, तो वैल्यू डायरेक्ट उठा के आप मोटर की नेम प्लेट से और यहाँ पे इस फार्मूले के अंदर पुट कर सकते हो। देखिए ये जो स्लिप है, या तो आपको डायरेक्ट मोटर की नेम प्लेट के ऊपर लिखा मिल जाएगा कि इस मोटर का स्लिप इतना है। अगर मोटर की नेम प्लेट पे आपको नहीं मिल रहा तो आपको मोटर के ऊपर मिल जाएगी आपकी मोटर के आरपीएम, कि इस मोटर के आरपीएम इतने हैं और सिंक्रोनस स्पीड इतनी है, वो दोनों चीज़ें मिल जाएँगी। उन दोनों को आप माइनस करके और उसको वन में से माइनस करके इस फार्मूले के अंदर पुट कर दोगे तो आपके पास जो मोटर की रोटेशनल स्पीड है वो रोटेशनल स्पीड निकल आएगी। नहीं तो बहुत सारी मोटर के अंदर आपको सीधे सीधे आरपीएम लिखे ही होते हैं, जो रोटर की स्पीड है वो दी जाती है कि इतनी आपकी रोटर की स्पीड यहाँ पे मिली हुई है। तो यहाँ पे मैंने आपको समझाने का मतलब ये था कि स्लिप क्या होती है मोटर के अंदर, सिंक्रोनस स्पीड क्या होती है, रोटर स्पीड क्या होती है। क्योंकि जो कुछ स्पेशल टाइप के VFD होते हैं जहाँ पे हम पोजीशन वगैरह स्पीड वगैरह को प्रिसाइजली कंट्रोल कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे हमें स्लिप वगैरह की वैल्यू भी अपलोड मोटर के अंदर, मोटर के जो मोटर से लेके जो VFD के पैरामीटर हैं उसके अंदर हमें डालनी पड़ जाती है। तो I hope आपको क्लियर होगा होगा कि सिंक्रोनस स्पीड क्या होती है, जिस स्पीड से मैग्नेटिक फील्ड रोटेट करता है उसको सिंक्रोनस स्पीड बोलते हैं, और जिस स्पीड से मोटर के अंदर रोटर घूमता है उसको रोटर स्पीड बोलते हैं। इन दोनों के डिफरेंस को स्लिप बोला जाता है। ठीक है, the difference between the synchronous speed and the rotor speed is called slip.
तो ये था हमारा स्लिप के बारे में कि इंडक्शन मोटर के अंदर स्लिप क्या होती है। तो आगे चलते हैं। देखिए VFD जो करता है वो VFD क्या करता है, VFD के अंदर हम एसी इनपुट देते हैं। इस तरीके से क्या देते हैं, एसी इनपुट देते हैं। वो क्या करता है, इसको पीडब्ल्यूएम सिग्नल के अंदर कन्वर्ट कर देता है आईजीबीटी की हेल्प से। देखिए पिछले वीडियो के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ VFD के अंदर क्या लगा होते हैं। सबसे पहले हमारे रेक्टिफायर लगे होते हैं। रेक्टिफायर क्या करते हैं, एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देते हैं। उसके बाद कैपेसिटर हमारे लगे होते हैं। कैपेसिटर क्या करते हैं, उस डीसी को स्मूथ कर देते हैं, बिल्कुल जो भी रिबल वगैरह नॉइस वगैरह होता है उसको रिमूव कर देते हैं। और उसके बाद हमारे आईजीबीटी लगे होते हैं। आईजीबीटी क्या करते हैं, उस डीसी को पीडब्ल्यूएम फॉर्म के अंदर पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन करके इस तरीके के सिग्नल के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, जिससे कि हम मोटर की स्पीड को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि इस सिग्नल के अंदर हम इसकी फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो ये बेसिक होता है VFD के अंदर कि VFD के अंदर क्या होता है, इनपुट वोल्टेज एसी रहता है और with the help of PWM signal हम जो मोटर है, जो ये जो रोटर है, इसकी स्पीड को कंट्रोल करते हैं। किसकी सहायता से, ये जो पीडब्ल्यूएम सिग्नल है इसकी सहायता से हमारा जो रोटर है इसकी स्पीड को हम कम ज़्यादा करते हैं। कैसे, हम इस सिग्नल की फ्रीक्वेंसी को कम ज़्यादा करके जो पीडब्ल्यूएम है इस मोटर की स्पीड को कम ज़्यादा करते हैं। तो इस तरीके से जो इंडक्शन मोटर है वो VFD के द्वारा कंट्रोल की जाती है, इसके आरपीएम को कम ज़्यादा किया जाता है इस पीडब्ल्यूएम सिग्नल की सहायता से। तो अब देखते हैं कि ये जो पीडब्ल्यूएम सिग्नल है, ये जो पीडब्ल्यूएम सिग्नल VFD के अंदर बन रहा है सारा सिस्टम करने के बाद, इसको इसको कंट्रोल करने के लिए हमें इसकी फ्रीक्वेंसी के साथ साथ इसकी वोल्टेज को भी कंट्रोल करना होता है। अभी मैंने आपको बताया कि हम VFD के अंदर मोटर की स्पीड को कैसे कंट्रोल करते हैं with the help of frequency. ये मैं आपको समझा रहा था कि इंडक्शन मोटर के अंदर जो हमारी स्पीड होती है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अब हम मोटर के अंदर क्या करते हैं, VFD की सहायता से जो उसकी फ्रीक्वेंसी है उसको कम ज़्यादा करते हैं, इसलिए इसको इसको VFD बोला जाता है, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव बोला जाता है। अब जब मैं इस फ्रीक्वेंसी को कम ज़्यादा करता हूँ, ये देखिए जैसे यहाँ पे एक सिग्नल दिखाया गया है, जब मैं इस फ्रीक्वेंसी को कम ज़्यादा करता हूँ तो मेरे को इसके विद रिस्पेक्ट में वोल्टेज को भी कम ज़्यादा करना होता है। क्यों करना होता है? क्योंकि मान लीजिए मैंने फ्रीक्वेंसी तो कर दिया 10 हर्ट्ज, फ्रीक्वेंसी मैंने कितना कर दिया, 10 हर्ट्ज कर दिया, मैंने फ्रीक्वेंसी सेट कर दिया VFD का 10 हर्ट्ज और वोल्टेज मैंने रखा अपना 400 के 415 वोल्ट, वोल्टेज को मैंने कम नहीं किया और ये मैंने दे दिया मोटर के ऊपर। अब इस केस के अंदर क्या होगा, जो मेरी मोटर है वो पूरी प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगी, उसकी स्पीड कंट्रोल सही नहीं होगी, कभी वो कम घूम जाएगी, कभी वो ज़्यादा घूमेगी, आपकी ऑपरेशन जो है वो स्मूथ नहीं होगा। अगर मेरे को पूरे बढ़िया तरीके से मोटर की स्पीड को कंट्रोल करना है तो मेरे को जो ये फ्रीक्वेंसी हो रही है, फ्रीक्वेंसी को जो मैं कंट्रोल कर रहा हूं, जो पी सिग्नल अभी मैंने आपको पीछे दिखाया था, इसके साथ साथ मेरे को जो ये वोल्टेज है इस लेवल को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। ये जो वोल्टेज है इसको भी कंट्रोल करना पड़ेगा, किसके साथ साथ, फ्रीक्वेंसी के साथ साथ। मतलब क्या है, मतलब ये है कि अगर मेरे को इंडक्शन मोटर को पूरा प्रॉपरली कंट्रोल करना है, उसकी स्पीड को कंट्रोल करना है फ्रीक्वेंसी की सहायता से, तो मेरे को उसके साथ साथ जो वोल्टेज है उसको भी विद रिस्पेक्ट टू फ्रीक्वेंसी कम ज़्यादा करना पड़ेगा। मान लीजिए फ्रीक्वेंसी ज़्यादा कर रहा हूँ तो वोल्टेज का लेवल भी मेरे को ज़्यादा रखना पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी को कम कर रहा हूँ तो वोल्टेज का लेवल भी मेरे को कम रखना पड़ेगा। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ग्राफ एक, इसके अंदर दिखाया गया है जब मेरी फ्रीक्वेंसी 15 हर्ट्स है, मान लीजिए मेरे पास एक VFD लगी हुई है और उस VFD के अंदर आप देखिए जो फ्रीक्वेंसी है, जब ये फ्रीक्वेंसी कैसे PWM signal से ऐसे कम ज़्यादा करते हैं, जो इसका स्विचिंग का टाइम है, या अभी आप देखिए ये बिल्कुल छोटे छोटे आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये जो पल्स आपको बिल्कुल छोटी सी विड्थ इसकी दिखाई दे रही होगी। ये क्या है, इसका स्विचिंग टाइम बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया है। इसका स्विचिंग टाइम आईजीबीटी की सहायता से क्या कर दिया है, बहुत कम कर दिया है। इसका मतलब आईजीबीटी बहुत जल्दी जल्दी switch on off on off हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी इस वजह से कम हो गई है। अब ये जो फ्रीक्वेंसी है यहाँ पे 15 हर्ट्ज अभी फ्रीक्वेंसी है, तो अगर मेरे को इस 15 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी से मोटर को सही कंट्रोल करना है तो मेरे को जो वोल्टेज है उसको भी कम करना पड़ेगा। मेरे को वोल्टेज को कितना रखना पड़ेगा, 120 वोल्ट रखना पड़ेगा। अगर इस फ्रीक्वेंसी को मैं 30 हर्ट्ज कर देता हूं, अभी आप देखिए यहाँ पे जो आपको ये पल्स दिखाई दे रही होगी इसका टाइम इसकी है, इससे डबल है, तो इसलिए फ्रीक्वेंसी क्या हो गई है, 30 हर्ट्ज यहाँ पे फ्रीक्वेंसी हो गई है। तो मैं जब 30 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी कर रहा हूँ तो मेरे को वोल्टेज को भी इसके विद रिस्पेक्ट सेट करना पड़ेगा 240 वोल्ट पे। और जब मैं मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 60 हर्ट्ज, देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा टाइम हो चुका है, ये पल्स देखिए ये काफ़ी देर तक ऑन है, इस वजह से फ्रीक्वेंसी भी यहाँ पे काफ़ी बढ़ चुकी है। तो जब मैं फ्रीक्वेंसी को कर रहा हूँ सिक्सटी हर्ट्ज तो वोल्टेज का लेवल भी मेरे को कितना रखना पड़ेगा, 480 वोल्ट रखना पड़ेगा। तो मेरे को क्या करना है यहाँ पे, अगर मोटर को प्रॉपर कंट्रोल करना है मेरे को विद रिस्पेक्ट टू फ्रीक्वेंसी उसकी जो वोल्टेज है उसको भी कंट्रोल करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे 60 हर्ट्ज मैक्सिमम थी तो मेरी मैक्सिमम वोल्टेज कितनी थी 60 हर्ट्ज पे, 480 वोल्ट। ठीक है, मैंने जब फ्रीक्वेंसी को हाफ कर दिया, 30 हर्ट्ज कर दिया मैंने फ्रीक्वेंसी को, आप देखिए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को हाफ कर दिया 30 हर्ट्ज, तो वोल्टेज भी कितना हो गया, 240 हो गया, इसका कितना हो गया, हाफ हो गया। तो वोल्टेज भी फ्रीक्वेंसी के विद रिस्पेक्ट ही चेंज होगा। यहाँ पे देखिए फ्रीक्वेंसी कितना कर दिया, 15 हर्ट्ज कर दिया, तो ये इसका आधा हो गया। और यहाँ पे 30 था जब वोल्टेज कितनी थी 240, और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी मैंने कर दिया 15, तो मेरी वोल्टेज भी कितनी होगी, 120 वोल्ट होगी। तो आप ये चीज़ जब VFD की आउटपुट पे चेक भी करोगे ना, अगर आपके पास VFD लगे हुए हैं, आप VFD के जहां से आउटपुट निकल रही है, जो मोटर पे जा रहा है, वहां पे मल्टीमीटर लगाना आप। देखिए एक तो VFD से PWM signal निकालते हैं निकलते हैं तो मल्टीमीटर की सहायता से हम एग्जैक्ट मेजर नहीं कर सकते आउटपुट को, बट हमें वहां पे वोल्टेज का लेवल मिल जाएगा। तो जब आप मल्टीमीटर लगाओगे आपकी VFD पे, आप आउटपुट पे उस पे, तो आप देखोगे कि अगर आपकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज सेट है आपकी ड्राइव के अंदर 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है तो आपकी जो वोल्टेज है वो पूरी 415 वोल्ट निकल रही होगी। और अगर आपकी फ्रीक्वेंसी कम है, आपकी फ्रीक्वेंसी मान लीजिए 25 हर्ट्ज है, तो आपकी वोल्टेज आधी हो रही होगी, 200 के आसपास आपको वोल्ट मिल रही होगी। तो आपकी जो वोल्टेज है वो फ्रीक्वेंसी के साथ कम या ज़्यादा VFD के अंदर होती रहती है। क्यों होती रहती है? क्योंकि वोल्टेज के साथ फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करना जरूरी है मोटर के स्मूथ ऑपरेशन के लिए। अगर फ्रीक्वेंसी के साथ वोल्टेज को कंट्रोल नहीं करेंगे तो जो मोटर है वो पूरी प्रॉपर तरीके से उसकी स्पीड कंट्रोल नहीं हो पाएगी। कभी आप बढ़ाओगे तो वो कम हो जाएगी, ज़्यादा करोगे तो कम हो जाएगी, और भी तरीके की आप दिक्कतें फेस करोगे। तो VFD क्या करती है, फ्रीक्वेंसी की सहायता से जो मोटर है उसकी स्पीड को कंट्रोल करती है, बट साथ में क्या करती है, वोल्टेज को भी कंट्रोल करती है विद रिस्पेक्ट टू फ्रीक्वेंसी। अब ये जो आ, मैं आपको बता रहा हूं कि जैसे 15 हर्ट्ज जब होगी तो 15 हर्ट्ज पे ये क्या मोटर है, देखिए ये कुछ कम आरपीएम पे घूमेगी, ठीक है। यहाँ पे आरपीएम कितने होंगे आपके, 450 आरपीएम पे घूमेगी। अब मान लीजिए मैं फ्रीक्वेंसी बढ़ा के कर देता हूँ इसकी 30 हर्ट्ज। 30 हर्ट्ज जब फ्रीक्वेंसी होगी तो इसके आरपीएम बढ़ जाएंगे, इसके आरपीएम भी कितने हो जाएंगे, 900 आरपीएम हो जाएंगे और फ्रीक्वेंसी इसकी 30 हर्ट्ज हो जाएगी। अब मान लीजिए मैं इसकी फ्रीक्वेंसी और बढ़ा देता हूं, मैं इसकी और फ्रीक्वेंसी बढ़ाऊंगा तो ये मोटर और तेजी से घूमेगी। जब और तेजी से घूमेगी तो यहाँ पे आरपीएम कितने पहुंच जाएंगे, 1800 आरपीएम आपके पहुंच जाएंगे और वोल्टेज आपकी कितनी पहुंच जाएगी, 480 वोल्ट पहुंच जाएगी। तो देखिए ये जो सारी चीजें हैं, स्पीड मोटर की, फ्रीक्वेंसी और यहाँ पे वोल्टेज, ये सारी चीज़ें क्या है, आपस में जुड़ी हुई हैं। आप जैसे जैसे ड्राइव की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाओगे आपकी वोल्टेज भी बढ़ेगी और आपके मोटर के आरपीएम भी बढ़ेंगे। आप जैसे जैसे ड्राइव की फ्रीक्वेंसी को कम करोगे आपकी जो मोटर की स्पीड है वो भी कम होगी और आपकी जो वोल्टेज है वो भी कम होगी। तो ये सारी चीज़ें हमें VFD के अंदर कंट्रोल करनी होती हैं कि जो मोटर की वोल्टेज है आउटपुट्स में जो निकल रही है और मोटर से जो फ्रीक्वेंसी है, ये सारी चीज़ें क्या रहे, कंट्रोल रहे एक प्रॉपर मैनर में। इसी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग ये जो आउटपुट के अंदर वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी निकल रही है ड्राइव की, मैं किसकी बात कर रहा हूं, ड्राइव की आउटपुट से जो मेरे को मिल रहा है उसके अंदर जो मेरे को वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करना है, आपस में सिंक करके रखना है कि जब फ्रीक्वेंसी बढ़े तो वोल्टेज भी बढ़े, फ्रीक्वेंसी कम हो तो आउटपुट वोल्टेज भी कम हो। क्यों? क्योंकि मोटर का स्मूथ ऑपरेशन हो पाए। अगर ये दोनों चीजें आपस में सिंक नहीं रहेंगी तो मोटर आपकी सही तरीके से नहीं चलेगी। इसी के अकॉर्डिंग भी VFD को क्लासीफाई किया जाता है। इसके अकॉर्डिंग भी क्या किया जाता है, VFD को क्लासीफाई किया जाता है। अब इसके अकॉर्डिंग जो मोटर कंट्रोल मेथड, इसको क्या बोलते हैं, ये जो VFD के अंदर मैं आपको बता रहा हूं जो स्पीड को और फ्रिक्वेंसी को और वोल्टेज को, जो वोल्टेज को और फ्रिक्वेंसी को हम कंट्रोल करते हैं, इसके, इस, इसके अकॉर्डिंग भी vfd को क्लासिफाई किया जाता है। इस सिस्टम को बोला जाता है मोटर कंट्रोल मेथड। इसको क्या बोला जाता है? Motor control method. जो ये वोल्टेज को और फ्रीक्वेंसी को बैलेंस करते हैं ना, इसको क्या बोलते हैं? मोटर कंट्रोल मेथड बोलते हैं। इसके अकॉर्डिंग भी हमारे अलग-अलग टाइप के vfd आते हैं। ये समझने वाली बात है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ आउटपुट की, कि जो vfd से मेरे को आउटपुट मिल रहा है, उस आउटपुट के अंदर जो वोल्टेज और जो फ्रीक्वेंसी है उसको कैसे बैलेंस रखना है, उस बैलेंस रखने के उसको अलग-अलग मेथड है। उसको बैलेंस रखने के क्या है, अलग-अलग मेथड है। उन मेथड को बोलते हैं मोटर कंट्रोल मेथड। उन मेथड को क्या बोलते हैं? Motor control method. उन मेथड के अकॉर्डिंग अलग-अलग टाइप के vfd आते हैं, जिसके अंदर वो अलग-अलग मेथड यूज किए जाते हैं इस वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को आपस में सिंक रखने के लिए। उसकी यहाँ पे बात हो रही है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला होता है हमारा, वो होता है VF control method, voltage volts per hertz. क्या होता है? VF control method. ये किसकी बात हो रही है? जो मोटर के अंदर आउटपुट निकल रही है उसके अंदर फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज को जो आपस में सिंक रखना है, उसको सिंक रखने के लिए जिस मेथड का इस्तेमाल किया जाता है, जिस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, उसके अकॉर्डिंग vfd को क्लासीफाई कर रहे हैं। उसके अकॉर्डिंग एक टाइप होती है vfd की, वीएफ कंट्रोल। क्या होती है? VF control. VF control की फुल फॉर्म है वोल्ट्स पर हर्ट्ज। दूसरी होती है वीएफ विद इनकोडर। दूसरी क्या होती है? VF with encoder. ये क्या होती है, कैसे होती है, अभी आगे डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ समझो कि ये क्या है और किस लिए है, वो मैं बता रहा हूं, ठीक है। और अगली होती है हमारी ओपन लूप वेक्टर। क्या होती है जी? Open loop vector. और लास्ट होती है हमारी क्लोज लूप वेक्टर, ठीक है जी। चार मेथड हैं vfd के अंदर जिसकी सहायता से हम ये जो वोल्टर, वोल्टेज और जो फ्रीक्वेंसी आउटपुट में मिल रहा है इसको बैलेंस कर सकते हैं अलग-अलग एप्लीकेशन के लिए। वो चार कंट्रोल मेथड हैं जो ड्राइव के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं। ये जो वोल्टेज और जो फ्रीक्वेंसी आउटपुट में उसको बैलेंस रखने के लिए एक है VF volts per hertz without encoder, दूसरा है वीएफ विद इनकोडर, तीसरा है ओपन लूप वेक्टर, चौथा है क्लोज लूप वेक्टर। तो ये चार मेथड vfd के अंदर इस्तेमाल होते हैं। चार टाइप की vfd होती हैं मोटर को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है जी। अब सबसे पहले देखते हैं वीएफ कंट्रोल मेथड। उससे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको एक क्लियर कर दूँ कि ये जो कंट्रोल मेथड है ना, अब इसमें मत कंफ्यूज हो जाना कि जो मोटर को चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मैंने पहले बताया था कि लोकल से चला सकते हैं मोटर को, vfd से जैसे यहाँ से रन कर सकते हैं, ठीक है, रिमोट से चला सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि बटन लगा के चला सकते हैं, ये कंट्रोल करने का तरीका होता है vfd को।
ये VFD को चलाने या स्टॉप करने के कंट्रोल मेथड नहीं है कि VFD कहाँ से रन होगा और कहाँ से स्टॉप होगा। ये जो कंट्रोल मेथड है, ये है कि VFD से जो आउटपुट सिग्नल मिल रहा है, VFD से जो आउटपुट मिल रहा है, जो मोटर के ऊपर जा रहा है, उसके अंदर वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को आपस में सिंक करना है। क्यों? क्योंकि पूरा स्मूथ ऑपरेशन हो पाए मोटर का, प्रॉपरली स्पीड और टॉर्क जो है वो कंट्रोल हो पाए, वो अलग अलग मेथड बनाए गए हैं, वो चार मेथड हैं। ठीक है, किसको? इनको बोलते हैं motor control method in VFD। इसी के अकॉर्डिंग चार टाइप के VFD हमारे मार्केट के अंदर देखने को आपको मिलेंगे। वो आपको अपनी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग चूज करना है कि कौन सा आपको VFD लगाना है, वो कैसे क्या है, अभी आपको आगे क्लियर हो जाएगा। अभी सिर्फ मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि मोटर कंट्रोल मेथड VFD के अंदर क्या होते हैं और क्यों इनकी जरूरत पड़ती है। तो I hope आपको थोड़ा सा चीज़ें समझ में आएंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मोटर कंट्रोल मेथड की इन VFD के अंदर। मैं आपको जो समझा रहा था, देखिए यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे मेरे पास एक VFD है, एक इंडक्शन मोटर है। यहाँ पे मैं इसमें इस इंडक्शन मोटर को VFD के साथ जोड़ूंगा तो एक फेस मेरा आ जाएगा, फिर मेरा दूसरा फेस आ जाएगा, फिर मेरा तीसरा फेस आ जाएगा। इस तरीके से जो पावर की वायरिंग है इस VFD की इस मोटर के साथ हो जाएगी। अब देखिए इस VFD से जो मेरी मोटर चल रही है, इस VFD से जो मेरी ये मोटर चल रही है, इसके अंदर जो ये आउटपुट जा रही है, ये जो आउटपुट जा रही है, इसके अंदर वोल्टेज को और फ्रीक्वेंसी को सिंक करना, आपस में कंट्रोल करना वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि इस मोटर की जो स्पीड है, इस मोटर की जो स्पीड है वो पूरी प्रॉपर कंट्रोल हो पाए, उसके लिए मोटर कंट्रोल मेथड बनाए गए हैं। अब VFD चाहे देखिए मैंने आपको चार मेथड बताए हैं VFD के। VF control method open loop, जिसके अंदर इनकोडर नहीं इस्तेमाल किया जाता, VF with encoder, open loop vector, close loop vector, सभी के सभी काम करेंगे PWM पे ही। सभी से वेवफॉर्म कौन सी मिलेगी? PWM मिलेगी। ठीक है जी। तो इसमें आपको PWM की सहायता से अलग अलग को कंट्रोल करना, कैसे मोटर को कंट्रोल करना है उसके बारे में भी देखते हैं थोड़ा सा। तो देखिए सबसे पहले जो डिफरेंस है कि जो अलग अलग मेथड है ये ये करेंगे कैसे, अभी मैं आपको बता के हटाऊं कि जो चारों के चारों मेथड होंगे उनके अंदर क्या होगा, PWM ही होगा, आपकी आपकी पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन ही हो रही होगी। जब चारों के अंदर सेम है, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन ही हो रही है, तो चार मेथड काम कैसे करेंगे अलग अलग। देखिए इनके अंदर जो काम होगा ना, जो स्पीड और जो टॉर्क मैं आपको बता रहा हूं वो कंट्रोल होगा अलग अलग तरीके से। वो कैसे होगा, प्रोसेस जो इसके अंदर इन मेथड के अंदर यूज की गई है कैलकुलेट करने के लिए मोटर के वोल्टेज को। ठीक है, जो प्रोसेस, जो ड्राइव आप लोगे, मान लीजिए आपने एक ड्राइव लिया, उसके अंदर VF control दे रखा है, उसके अंदर आपका क्या दे रखा है, VF control दे रखा है। तो इसके अंदर जो टेक्नोलॉजी होगी, जो प्रोसेस होगी वो अलग होगी। ठीक है जी। जब आप एक ड्राइव लोगे दूसरा जिसके अंदर वेक्टर कंट्रोल यूज किया होगा, जिसके अंदर क्या यूज किया होगा, वेक्टर कंट्रोल यूज किया होगा, तो VF control के अंदर और वेक्टर कंट्रोल के अंदर जो कैलकुलेशन होगी आपकी, जो वोल्टेज कितना निकलेगा, फ्रिक्वेंसी कितनी रहेगी उसके विद रिस्पेक्ट में, कि मोटर की जो टॉर्क और स्पीड है वो पूरी स्मूथली आप कंट्रोल कर पाओ, उसकी कैलकुलेशन अलग अलग होगी। उस कैलकुलेशन की वजह से ये अलग अलग मेथड है। I hope आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रहा हूं। मैं ये बता रहा हूं कि अब इन चार मेथड के अंदर डिफरेंस क्या है कि जब ये मोटर को कंट्रोल करेंगे, क्योंकि सारे मेथड किसको यूज करेंगे, पीडब्ल्यूएम को यूज करेंगे, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन होगी, सभी मेथड के अंदर जो फ्रीक्वेंसी है वो कम ज्यादा होगी। अब मैंने आपको बताया कि मोटर की स्पीड प्रॉपर कंट्रोल कैसे होगी, जब फ्रीक्वेंसी और जो वोल्टेज है वो प्रॉपर सिंक रहेगी। बट अब अलग अलग मेथड है तो अलग अलग के अंदर क्या होगा ऐसा कि जिससे मोटर की स्पीड जो है और जो टॉर्क है हम अलग अलग तरीके से कंट्रोल कर पाएंगे, वो होगा उसके कैलकुलेशन के अंदर। जो वीएफ कंट्रोल है उसकी कैलकुलेशन ए टाइप की होगी, एक अलग टाइप की होगी। जो वेक्टर कंट्रोल है उसके अंदर जो कैलकुलेशन है वोल्टेज का और फ्रीक्वेंसी का वो अलग होगा। तो ये सारा कुछ किस पे डिपेंड होगा, उसकी कैलकुलेशन पे डिपेंड होगा जो उस ड्राइव के अंदर इस्तेमाल किया होगा। इसलिए ये सारी ड्राइव भी अलग अलग तरीके की आपको मिलेंगी। जब आप ड्राइव खरीदोगे तो वो आपको बताएगा पर्टिकुलर कि इसके अंदर कौन सा कंट्रोल मेथड यूज किया गया है, वीएफ कंट्रोल मेथड यूज किया गया है या वेक्टर कंट्रोल मेथड यूज किया गया है। उसी के अकॉर्डिंग हम ड्राइव को बोलते हैं। फिर हम बोल देते हैं कि ये वेक्टर ड्राइव है, ये हमारी वीएफ कंट्रोल ड्राइव है। वीएफ हमारा जनरली सभी ड्राइवों के अंदर यूज किया जाता है। जो बेसिक ड्राइव भी होगी वो हमारी वीएफ के साथ होगी। जो स्पेशल ड्राइव हमारी जैसे वेक्टर वगैरह है वो अलग आती हैं, उनको हमें अलग से स्पेसिफिकेशन वगैरह के साथ परचेज करना होता है। तो ये कंट्रोल मेथड अलग कैसे हैं, इनके कैलकुलेशन के मेथड के वजह से हैं कि जो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को कैसे बैलेंस रखना है उसका जो कैलकुलेशन का फार्मूला है वो अलग-अलग इन ड्राइवों के अंदर यूज किया जाता है। इसलिए अलग-अलग तरीके से मोटर की जो स्पीड है टॉर्क को कंट्रोल करते हैं। अब देखिए ये अलग-अलग की जरूरत क्यों है, इस अलग-अलग की जरूरत हमें पड़ती है अलग-अलग एप्लीकेशन की वजह से। अभी देखिए मेरे पास यहाँ पे सिर्फ एक कन्वेयर दिखाई दे रही है जिसके ऊपर बोतल चल रही है, जिसके ऊपर क्या चल रही है, बोतल चल रही है। यहाँ पे एक पुली लगी है, इस पुली के साथ ये मेरी ड्राइव यहाँ पे, अ, मोटर कनेक्ट है और इस मोटर के साथ ये VFD कनेक्ट है। अब इस केस के अंदर देखिए, इस केस के अंदर मेरे को सिर्फ स्पीड को कंट्रोल करने की रिक्वायरमेंट है। किसको कंट्रोल करना है, स्पीड को कंट्रोल करना है। यहाँ पे टॉर्क का इतना सीन नहीं है कि इतनी भारी ये नहीं है कन्वेयर कि ये मोटर को इनिशियली टॉर्क की ज़्यादा जरूरत पड़े। तो यहाँ पे सिर्फ स्पीड का कंट्रोल करना है, तो यहाँ पे सिर्फ मेरा सिंपल जो वीएफ कंट्रोल मेथड है वो इस्तेमाल में हो जाएगी ड्राइव। अब कुछ एप्लीकेशन ऐसी होती हैं जहां पे हमें अलग-अलग रिक्वायरमेंट पड़ती है, जैसे ये एग्जॉस्ट फैन है। इस एग्जॉस्ट फैन को मैं अगर VFD से ऑपरेट करता हूं तो यहाँ पे भी मेरे को टॉर्क की कोई ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली नहीं है, मेरे को कोई इनिशियल टॉर्क की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि खाली पंखा घुमाना है मोटर को, एक ईजिली घुमा देगी मोटर। सिर्फ मेरे को उसके आरपीएम को कंट्रोल करना है। मेरे को क्या करना है, सिर्फ आरपीएम को कंट्रोल करना है। और आरपीएम किससे कंट्रोल हो जाएंगे, सिर्फ फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज का जो रेशो है उसको सेट करके वो ईजिली कंट्रोल हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो मेरी वीएफ कंट्रोल वाली ड्राइव है वो कामयाब हो जाएंगी। पर कुछ एप्लीकेशन ऐसी हैं, देखिए जैसे मेरे पास ये एक ड्रिलिंग मशीन है, मेरे पास क्या है कि ड्रिलिंग मशीन है। अब मान लीजिए आप ड्रिल कर रहे हो किसी चीज़ के अंदर, मैं यहाँ पे ड्रिल करने के लिए जाता हूँ, तो जैसे ही मेरे, मैं, मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक लोहे का पीस ले लिया, मेरे पास एक मेटल का टुकड़ा है और मैंने उसको यहाँ पे रख दिया, मैंने यहाँ पे इसको रख दिया और फिर इस ड्रिल मशीन को मैंने चलाया। यहाँ पे एक मेरा वर्क पीस है, वर्क जॉब है, जिसमें मेरे को होल करना है और ये मोटर इससे इस ड्रिल को मैं घुमा रहा हूँ। ये जो ऊपर मोटर लगी हुई है इससे क्या घुमा रहा हूँ मैं, ड्रिल को घुमा रहा हूँ। इस केस में क्या होगा, देखिए जैसे ही ड्रिल बिट इस लोहे के पीस को काटने के लिए जाएगी, इसको स्पीड के साथ साथ टॉर्क की भी जरूरत पड़ेगी। टॉर्क का मतलब है जोर, फोर्स। अगर इस मोटर के अंदर जोर ही नहीं होगा, टॉर्क ही नहीं होगा, तो ये कटिंग कर ही नहीं पाएगी। और कटिंग करने के लिए मेरे को क्या चाहिए, आरपीएम कम चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि मैं ड्रिल करते हुए 2000 आरपीएम पे घुमा दूंगा बिट को, बिट एकदम से टूट जाएगी। मेरे को आरपीएम कितने चलाने पड़ेंगे, 100, 200, 300 आरपीएम पे मेरे को कम आरपीएम पे चलाना पड़ेगा। पर टॉर्क क्या चाहिएगा, ज़्यादा चाहिएगा। यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या है, जो आरपीएम है वो कम चाहिए। आरपीएम क्या चाहिए, कम चाहिए, लेस आरपीएम। बट जो टॉर्क है वो क्या चाहिए, वो ज़्यादा चाहिए। तो यहाँ पे एक अलग ट्राई, अलग टाइप की ड्राइव की जरूरत पड़ेगी जिसके अंदर मैं क्या कंट्रोल कर पाऊँ, जो आरपीएम तो इनिशियली कम हो बट जो टॉर्क को वो मेरे को ज़्यादा दे पाए, ज़्यादा टॉर्क मैं उससे निकाल पाऊँ। अब इसके लिए जो मैं यूज़ करूँगा वो वीएफ कंट्रोल ड्राइव नहीं यूज़ करूँगा, मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा वेक्टर टाइप ड्राइव का। क्योंकि वेक्टर टाइप ड्राइव के अंदर क्या होता है, जो इनिशियल टॉर्क है वो ज़्यादा होता है, वो मेरे को कम आरपीएम पे भी ज़्यादा टॉर्क दे देती है, इसलिए मैं यहाँ पे वेक्टर ड्राइव का इस्तेमाल करूंगा। और जैसे दूसरी एप्लीकेशन आपने देखी होंगी जो हमारी जैसे कपड़ा मिल वगैरह होती हैं, जहाँ पे कपड़ा बनता है, पेपर वगैरह होते हैं, प्रिंटिंग वगैरह होते हैं, वहाँ पे पूरा लोड कर देते हैं। अभी आप इसको देखिए, इसमें पूरा लोड कर रखा है। जब ये मशीन घूमेगी, मोटरें इसके अंदर घूमेंगी तो पूरे लोड पे घूमेंगी, तो उनको जीरो आरपीएम से ही जैसे ही मोटर स्टार्ट होगी उस स्टार्टिंग के टाइम पे क्या चाहिए, इनिशियल टॉर्क बहुत ज़्यादा चाहिए। तो उस इनिशियल टॉर्क को मैं जो वीएफ वाली सिंपल ड्राइव आती है हमारी वीएफ कंट्रोल वाली, वो नहीं प्रोड्यूस कर सकता। मैं इनिशियल टॉर्क इस मेथड से नहीं प्रोड्यूस कर सकता। अगर मेरे को इनिशियल टॉर्क ज़्यादा चाहिए तो मेरे को वेक्टर टाइप ड्राइव का इस्तेमाल करना पड़ेगा। I hope आपको समझ में आया होगा कि ये अलग-अलग तरीके की ड्राइव क्यों बनाई गई है और ये कैसे होती हैं और क्या काम होता है। आपको ब्रीफली एक बार छोटा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मेरे को अलग-अलग रिक्वायरमेंट रहती है अलग-अलग एप्लीकेशन के अंदर। कहीं पे मेरे को सिर्फ स्पीड को कंट्रोल करना होता है, कहीं पे मेरे को स्पीड के साथ-साथ टॉर्क को कंट्रोल करना होता है, कहीं पे मेरे को इनिशियल टॉर्क ज़्यादा चाहिए होता है। तो इन सभी चीज़ों को फुलफिल करने के लिए जो VFD के अंदर से आउटपुट सिग्नल मेरा निकलता है, जो मेरी आउटपुट निकलती है, जो मोटर पे जाती है, उसके अंदर अलग-अलग कैलकुलेशन की गई है, जिससे कि जो वोल्टेज जो फ्रीक्वेंसी है उसके रेशो को इस तरीके से सेट कर देते हैं कि जहां पे हमें टॉर्क की रिक्वायरमेंट है ज़्यादा टॉर्क मिले, जहां पे हमें सिर्फ स्पीड की रिक्वायरमेंट है ज़्यादा स्पीड मिले। तो ये इस तरीके से VFD के जो मोटर कंट्रोल मेथड है उनको क्लासीफाई किया गया है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि कैसे क्या है। अभी आगे और करेंगे तो आपको और चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी जब हर एक मेथड को हम पढ़ेंगे और उसके बारे में समझेंगे। देखिए ये आपकी एप्लीकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी हो जाता है।
अगर आपको ये नहीं पता कि कितने टाइप की vfd आती हैं, अब मान लीजिए आप एक ड्रिलिंग मशीन बना रहे हो और आपने vfd खरीद लिया वीएफ कंट्रोल वाला, आपका चलेगा ही नहीं, आपका इनिशियल टॉर्क आएगा ही नहीं, आपकी बार बार vfd के ऊपर ओवरलोड का अलार्म आता रहेगा। क्यों? क्योंकि वो इतना इनिशियल टॉर्क प्रोड्यूस ही नहीं कर सकती, तो आपका प्रोजेक्ट फेल हो जाएगा सिर्फ रॉन्ग सिलेक्शन की वजह से, नॉलेज ना होने की वजह से कि कौन से टाइप की vfd यहाँ पे लगेगी और क्या मेरे को यहाँ पे काम करवाना है। इसलिए मोटर कंट्रोल मेथड के बारे में पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक बेसिक डायग्राम मैंने बनाया है, ये इसलिए बनाया है, इसके अंदर वर्किंग दिखाई गई है vfd की। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए कि चाहे वीएफ कंट्रोल है चाहे वेक्टर कंट्रोल है, वो vfd एक ही तरीके से काम कर रही होंगी। vfd के अंदर कुछ अलग फंक्शन नहीं होगा कि vfd के अंदर कुछ अलग फंक्शन हो रहा है। vfd के अंदर क्या होगा, एसी सिग्नल सबसे पहले रेक्टिफायर के पास आएगा, रेक्टिफायर से ये एसी के बाद डीसी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे ये रेक्टिफायर के पास आएगा, रेक्टिफायर इसको एसी से डीसी में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद कैपेसिटर होगा, कैपेसिटर जो ये सिग्नल है इस डीसी को स्मूथ कर देगा, और जो इन्वर्टर है आईजीबीटी जो सेक्शन लगा हुआ है यहाँ पे आईजीबीटी सेक्शन होता है, आईजीबीटी सेक्शन इसको पीडब्ल्यूएम सिग्नल के अंदर इस तरीके से कन्वर्ट कर देगा। कंट्रोल सर्किट इस सारे सर्किट को कंट्रोल करेगा। ये जो मोटर है ये घूमेगी with respect to this signal, इसकी जो फ्रिक्वेंसी होगी सिग्नल की उसके अकॉर्डिंग इस मोटर के जो आरपीएम है वो कम ज़्यादा होते रहेंगे, घूमती रहेगी मोटर। ठीक है जी। अब हर एक vfd, चाहे वो वीएफ कंट्रोल है चाहे वो वेक्टर कंट्रोल है, ऐसे ही काम करेगी, बट उसके अंदर डिफरेंस क्या होगा, जो ये आखिरी का हिस्सा है, ये जो आखिरी का हिस्सा है, ये जो आईजीबीटी वाला सेक्शन है, यहाँ पे ये जो सिग्नल बन रहा है, ये जो सिग्नल है, इसका जो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी की कैलकुलेशन कैसे करनी है, वो जो कैलकुलेशन का फार्मूला है वो हर एक ड्राइव के अंदर अलग-अलग होगा। वो सारा कुछ किसकी वजह से होगा, ये जो कंट्रोल सर्किट है उसकी वजह से वो सारी चीज़ें कंट्रोल करेगा ये सर्किट। अगर आप वेक्टर कंट्रोल लोगे तो उसका एक अलग फार्मूले के अंदर वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी को वो बैलेंस करेगा। वीएफ कंट्रोल लोगे तो उसमें वो एक अलग फार्मूले के साथ वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी को बैलेंस करेगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा वीएफ कंट्रोल और वेक्टर कंट्रोल। vfd का काम करने का तरीका एक ही रहेगा, बट जो इसके अंदर आउटपुट सिग्नल निकलेंगे, जो यहाँ पे आउटपुट सिग्नल मिलेंगे, इसमें जो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी का जो कैलकुलेशन है उसका फार्मूला हमारा अलग हो जाएगा। उसी फार्मूले के अलग होने की वजह से जो कैलकुलेशन है वो अलग होने की वजह से हमारी अलग अलग टाइप की vfd बनेंगी, उनकी अलग अलग क्लास होगी। काम सभी का एक ही होगा, मोटर की स्पीड को कंट्रोल करना और टॉर्क को कंट्रोल करना। तो देख लेते हैं मोटर कंट्रोल मेथड। देखिए सबसे पहले बात करते हैं वीएफ कंट्रोल मेथड की। जो वीएफ कंट्रोल मेथड है इसको जनरली वोल्ट्स पर हर्ट्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? वोल्ट्स पर हर्ट्स। इसकी फुल फॉर्म होती है वोल्ट्स पर हर्ट्स, इसको बोलते हैं वीएफ कंट्रोल मेथड। ये सिंपलेस्ट मोटर कंट्रोल मेथड है, सबसे सिंपल मेथड है जिसकी सहायता से मोटर की स्पीड को कंट्रोल किया जाता है। इसके अंदर क्या करते हैं, VF control method is for controlling frequency and voltage. मैं ये बताता रहा हूँ आपको, so that the ratio of frequency F to voltage is constant when changing the frequency, कि जब हमारी मोटर चले उसके अंदर जो हमारा सिग्नल है पीडब्ल्यूएम जो सिग्नल बनता है उसमें जो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी है वो उसका जो लेवल है वो सिंक रहे आपस में, जिसकी वजह से मोटर का पूरा स्मूथ ऑपरेशन हो पाए। ये सिर्फ उसको कंट्रोल करता है। किसको कंट्रोल करता है? सिर्फ फ्रिक्वेंसी और वोल्टेज को एक लेवल के अंदर ये कंट्रोल करके रखता है इस मेथड के अंदर। वीएफ कंट्रोल मेथड इसको बोलते हैं, उनके रेशो को मेंटेन रखता है। ये क्या करता है? स्पीड को कंट्रोल करता है। इसकी जो स्पीड रेंज है कंट्रोल करने की वो वन रेस टू फोर्टी है, वन रेस टू फोर्टी है। ये क्या होता है, इसका मतलब मैं अभी आगे आपको बताऊंगा। सिर्फ ये समझिए कि जो वीएफ कंट्रोल के अंदर रेंज रहती है स्पीड कंट्रोल करने की स्पीड को, वो वन रेस टू फोर्टी रहती है। ठीक है, इसके अंदर कोई फीडबैक इनकोडर वगैरह यूज़ नहीं किया जाता। इसके अंदर सिर्फ हमारी एक मोटर रहती है और मोटर से डायरेक्ट हम vfd को vfd से डायरेक्ट मोटर को चला रहे होते हैं, कोई इनकोडर वगैरह हम यूज़ नहीं करते। अगर हम ग्राफ देखें तो इसमें इस तरीके का ग्राफ बनता है। यहाँ पे देखिए मैंने वोल्टेज दिखा रखा है और यहाँ पे मैंने फ्रीक्वेंसी दिखा रखा है। इसके अंदर क्या होता है, जैसे जैसे आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है वैसे वैसे आपकी वोल्टेज भी बढ़ती है, जैसे जैसे आपकी फ्रीक्वेंसी कम होती है वैसे वैसे आपकी वोल्टेज भी कंट्रोल होती है। तो ये सबसे सिंपलेस्ट मेथड होता है वीएफ कंट्रोल मेथड। ठीक है जी, आपको I hope समझ में आया होगा कि वीएफ कंट्रोल मेथड क्या होता है। अब चलते हैं आगे। देखिए वीएफ कंट्रोल मेथड के अंदर मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि जैसे जैसे आपका वोल्टेज बढ़ेगा, देखिए मैं आपको एग्जांपल ये पहले भी दिया था कि जैसे जैसे आपका वोल्टेज बढ़ेगा, जो सॉरी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा, आपका वोल्टेज भी बढ़ेगा। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी देखिए फिफ्टीन हर्ट्ज है, वोल्टेज 120 है। फ्रीक्वेंसी यहाँ पे देखिए थर्टी हर्ट्ज है, वोल्टेज आपका 240 है। फ्रीक्वेंसी आपका 60 है, वोल्टेज आपका 480 है। तो इस वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी के रेशो को ये मेंटेन करके रखेगा, जिससे वजह से जो हमारी मोटर है उसकी जो स्पीड है वो प्रॉपर कंट्रोल हो पाएगी vfd की सहायता से। ये यहाँ पे क्या करेगा, जो ये आर वाई बी जा रहे हैं इनसे जो ये आउटपुट के सिग्नल निकल रहे हैं इनके अंदर ये फ्रीक्वेंसी के विद रिस्पेक्ट वोल्टेज को कंट्रोल करेगा, जिससे कि जो मोटर है वो ईजिली कंट्रोल हो पाएगी। मान लीजिए पंद्रह पंद्रह हर्ट्ज पे मेरे चार साढ़े चार सौ आर पी एम है तो वोल्टेज उस टाइम पे कितना होगा, 120 वोल्ट होगा। अगर मैं इस मोटर की फ्रिक्वेंसी बढ़ा देता हूँ, vfd की फ्रिक्वेंसी बढ़ा देता हूँ तो मोटर के आर पी एम भी बढ़ जाएंगे और नौ सौ आर पी एम पे अगर ये घूम रही है और उस टाइम पे मेरी फ्रिक्वेंसी अगर थर्टी हर्ट्स है तो मेरी वोल्टेज कितनी होगी, 240 वोल्ट होगी। अगर मोटर और तेज़ मेरी घूम रही है, 1800 आरपीएम मैक्सिमम आरपीएम पे घूम रही है और उस टाइम पे मेरी फ्रीक्वेंसी जो है सिक्सटी हर्ट्स है तो वोल्टेज आपको कितने देखने को मिलेगा, 480 वोल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो वीएफ कंट्रोल मेथड क्या करता है, वीएफ कंट्रोल मेथड ये जो मोटर की स्पीड है इसको प्रॉपर कंट्रोल करने के लिए, पूरी स्मूथनिंग से vfd से कंट्रोल करने के लिए उसके अंदर जो फ्रीक्वेंसी है और उसके विद रिस्पेक्ट टू वोल्टेज है उसको पूरा कंट्रोल करके ये रखता है, जिससे कि पूरा मोटर का ऑपरेशन स्मूथली हो पाए। अब आगे देख लेते हैं।
इसके अंदर रेंज का क्या मतलब है जो मैं आपको बता रहा था। देखिए जो वीएफ स्पीड कंट्रोल रेंज है वो वन रेस टू फोर्टी का है। इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर जो हम मोटर की जो स्पीड है उसको हम एक रेशो तक कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब देखिए मान लीजिए मेरे पास एक 60 हर्ट्ज़ की मोटर है, मेरे पास क्या है, एक 60 हर्ट्ज़ की मोटर है और मैंने VFD के अंदर 60 हर्ट्ज़ मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी उसका सेट कर दिया और वो जो VFD है वो क्या है, वीएफ कंट्रोल VFD है। VFD क्या है, वीएफ कंट्रोल है और VFD के अंदर मैंने 60 हर्ट्ज़ को सेट कर दिया। मोटर अभी मेरी चल रही है 60 हर्ट्ज़ पे। इसके अंदर जो आरपीएम है वो मान लीजिए इसके 1800 आरपीएम है। इसके 60 हर्ट्ज़ पे कितने आरपीएम है, 1800 आरपीएम है। अगर वीएफ कंट्रोल हमारा है, वीएफ टाइप की हमारी ड्राइव है, तो सिर्फ जो मैं मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर पाऊंगा वो 1.5 हर्ट्ज तक कर पाऊंगा। मैं कितने तक कर पाऊंगा, 1.5 हर्ट्ज तक कर पाऊंगा। अब आप देख लीजिए अगर 60 हर्ट्ज पे मोटर के आरपीएम है 1800, तो 1.5 हर्ट्ज पे जितने आरपीएम होंगे, 1.5 हर्ट्ज पे जितने आरपीएम होंगे उतने ही आरपीएम को वीएफ कंट्रोल मेथड से कंट्रोल किया जा सकता है। अगर मैं चाहूँ कि मैं 0.5 हर्ट्ज, सिर्फ 0.5 हर्ट्ज या 1 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे चलाना चाहता हूँ इस मोटर को और उस टाइम पे जितने आरपीएम होंगे उनको कंट्रोल करना चाहता हूँ, तो ये नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये सिर्फ कितना कर सकता है, वन रेस टू फोर्टी पे कर सकता है। तो इससे आपको ड्राइव की आपको लिमिट भी पता चलती है कि आप मिनिमम कितने आरपीएम पे ड्राइव को चला सकते हो, मोटर को चला सकते हो, ऑपरेट कर सकते हो ड्राइव की सहायता से, और कैसे आपकी कंट्रोलिंग रहने वाली है, आपकी कंट्रोल रेंज क्या रहने वाली है। I hope आपको समझ में आया होगा कि स्पीड रेंज का क्या मतलब है। इसका मतलब है कि आप मिनिमम कितना कंट्रोल कर सकते हो, one raise to forty. One raise to forty क्या निकल के आया, जो आपका सिक्सटी है, जो सिक्सटी है इसका यहाँ पे रहेगा ये फोर्टी पे, ठीक है, और सिक्सटी का वन रेस टू फोर्टी आपका हो जाएगा वन पॉइंट फाइव हर्ट्स। सिक्सटी का वन रेस टू फोर्टी कितना होगा, वन पॉइंट फाइव हर्ट्स होगा। तो ये जो मोटर है आप इसको one point one point five hertz से लेके सिक्सटी हर्ट्स पे जो आरपीएम चलाओगे, जो आपको मिलेंगे VFD की सहायता से, उससे आप वीएफ कंट्रोल की सहायता से कंट्रोल कर पाओगे। तो ये क्या रेशो बताता है कि आप मिनिमम कितनी उसकी फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल कर सकते हो। तो वीएफ कंट्रोल के अंदर आप सिर्फ कितना कर सकते हो, वन रेस टू फोर्टी आप कर सकते हो। I hope आपको समझ में आया होगा। अब वीएफ कंट्रोल मेथड देख लेते हैं विद इनकोडर। अभी तक जो मैंने आपको बताया VF control method without encoder था, इसके अंदर कोई फीडबैक वगैरह मोटर से नहीं ली जाती कि मोटर से मेरी कोई स्पीड की फीडबैक आ रही होगी। ये ओपन लूप सिस्टम होता है, मोटर से सिर्फ सप्लाई जाती है और मोटर VFD से सप्लाई जाती है और मोटर घूमती हमारी रहती है, मोटर से कोई वापस फीडबैक मेरा जो VFD है उस पर नहीं आता। बट जो वीएफ मोटर कंट्रोल मेथड है उसके अंदर हम क्या करते हैं, एक इनकोडर का इस्तेमाल करते हैं, एक एक्स्ट्रा इनकोडर लगा दिया जाता है, बाकी सारा कुछ सेम काम कर रहा होता है जैसे वीएफ कंट्रोल के अंदर काम कर रहा होता है, बट एक VFD मोटर और उसके साथ एक इनकोडर आपको मिल जाएगा और इसकी सहायता से हम क्या कर लेते हैं, बेटर रेगुलेशन कर लेते हैं स्पीड का, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या मिल रहा होता है, फीडबैक मिल रहा होता है। इनकोडर से फीडबैक कहाँ चला जाता है मेरा, VFD पे चला जाता है। VFD के अंदर जो VF control method with encoder है उसके अंदर आपको अलग से टर्मिनल मिलेंगे जहाँ पे आप इस इनकोडर की वायर को जोड़ोगे और इस इनकोडर का फीडबैक इस VFD के अंदर आ जाएगा और इस इनकोडर से फीडबैक लेके ये कि अभी कितनी क्या स्पीड चल रही है, उस स्पीड के अंदर फीडबैक लेने के बाद और बेटर तरीके से आपकी जो मोटर की स्पीड और स्पीड जो टॉर्क है उसको कंट्रोल कर पाएगी। तो ये वीएफ कंट्रोल विद इनकोडर जो सिंपल वीएफ कंट्रोल है उससे बेटर होता है। इसके अंदर जो स्पीड रेगुलेशन है हम उससे बढ़िया तरीके से थोड़ा सा और कर सकते हैं। तो ये होता है VF control method with encoder. ये सिर्फ उसी ड्राइव पे लगेगा जो VF control drive with encoder support करती होगी और उसके अंदर आपको इनकोडर के टर्मिनल भी मिलेंगे जहां पे इनकोडर की आपकी वायर जुड़ेगी। जो नॉर्मल VFD आप देखोगे तो उसके अंदर अगर आप इनकोडर वगैरह के टर्मिनल नहीं है तो इसका मतलब वो कौन सी है, वीएफ विदाउट इनकोडर। और अगर आपको इनकोडर के टर्मिनल वगैरह दिए गए हैं तो इसका मतलब ये वीएफ विद इनकोडर है। आप इसमें एक इनकोडर को यूज़ कर सकते हो फीडबैक लेके, जिससे कि बेटर आपकी स्पीड रेगुलेशन हो पाए। तो इसके अंदर सिर्फ क्या कर देते हैं, हम एक एक्सटर्नल इनकोडर दे देते हैं वीएफ कंट्रोल के साथ। अब रहते हैं, देखते हैं open loop vector control method. देखिए जो वेक्टर कंट्रोल मेथड है इसको <clears throat> open loop को कई बार सेंसरलेस वेक्टर कंट्रोल भी बोला जाता है। ओपन लूप जो वेक्टर कंट्रोल मेथड है इसको कई बार सेंसरलेस वेक्टर कंट्रोल भी मेथड बोला जाता है। ये वेक्टर मेथड जो वेक्टर ड्राइव होती हैं वो विदाउट इनकोडर होती हैं, इनके अंदर इनकोडर का इस्तेमाल नहीं किया जाता ओपन लूप के अंदर, तो इसलिए इसको ओपन लूप बोला जाता है। ठीक है, वेक्टर कंट्रोल क्या करता है, <clears throat> ये अचीव करता है independent control of motor, motor का स्पीड और मोटर का टॉर्क। ये क्या करता है, अचीव करने के लिए, किसके लिए, मोटर की स्पीड और टॉर्क को अचीव करने के लिए इंडिपेंडेंटली, कि मेरे को स्पीड को अलग कंट्रोल करना है और टॉर्क को अलग कंट्रोल करना है। अभी देखिए जो वीएफ कंट्रोल मैटर था उसके अंदर अलग से टॉर्क कंट्रोल करने का कोई तरीका नहीं था। आपको जो आपका वीएफ सिग्नल निकलेगा विद रिस्पेक्ट टू वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी, जो आपका सिग्नल चेंज हो रहा था पीडब्ल्यूएम, उसके अंदर आपका फिक्स है सब कुछ, आप इंडिपेंडेंट नहीं कर सकते। अगर आपकी वोल्टेज मान लीजिए आपने फ्रीक्वेंसी सेट कर रखी है दस हर्ट्स, तो जितना टॉर्क मिलना है मिलना है। आप अलग से ऐसा नहीं कर सकते कि मेरे को दस हर्ट्स पे अलग टॉर्क चाहिए, मेरे को बीस हर्ट्स पे अलग से टॉर्क चाहिए। वो चीज़ आपको मिलेगी कहाँ पे, ओपन लूप के अंदर, कि आप इंडिपेंडेंटली मोटर की स्पीड को और टॉर्क को दोनों को कंट्रोल कर सकते हो। जहाँ पे आपको टॉर्क और स्पीड की अलग अलग कंट्रोलिंग की रिक्वायरमेंट है, वहाँ पे हम वेक्टर ड्राइव का इस्तेमाल करते हैं। अब ये होता कैसे है वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी हैं, उसके अंदर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सिर्फ जो कैलकुलेशन होती है वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी की वो अलग होती है, उस कैलकुलेशन की वजह से ये सारी चीज़ें हमारी हो रही होती हैं। ये क्या करता है, <clears throat> जो टॉर्क है लोअर स्पीड पे ज़्यादा टॉर्क देता है। जैसे मैंने आपको बताया था ड्रिलिंग मशीन के अंदर जैसे ही मैं ड्रिल करने के लिए जाऊंगा स्टार्टिंग में ही ज़्यादा टॉर्क चाहिए, तो वहाँ पे वेक्टर ड्राइव का इस्तेमाल होगा। जो मेरी मैंने आपको बताया था कि जैसे प्रिंटिंग मशीन वगैरह है, पेपर वगैरह छपता है, कपड़ा मिल वगैरह है, वहाँ पे जो मशीनें यूज़ होती हैं जब पूरा लोड पे वो हो जाती हैं सारी मशीनें प्रिंट करने के लिए निकलती हैं, तो जैसे ही मोटर को घूमना है जीरो आरपीएम से ही हाई टॉर्क उसको चाहिए, तो वहाँ पे इस तरीके की जो रिक्वायरमेंट है वो वेक्टर ड्राइव की सहायता से पूरी की जाती है। क्यों? क्योंकि ये स्टार्टिंग के अंदर ही <clears throat> हमें क्या दे देता है, काफ़ी ज़्यादा टॉर्क दे देता है, higher torque at lower speed.
और इसके अंदर क्या रहता है 200 परसेंट ज़्यादा जो टॉर्क है वो आप ले सकते हो। वो एल क्या कर सकता है, ये 200 परसेंट तक रेटेड टॉर्क का आपका 0.3 हर्ट्ज पे प्रोड्यूस कर सकता है। वहाँ पे देखिए वीएफ के अंदर मिनिमम फ्रीक्वेंसी कितनी कंट्रोल कर पा रहे थे, 1.5 हर्ट्ज तक कंट्रोल कर पा रहे थे जब 60 हर्ट्ज मैक्सिमम थी, क्योंकि वन रेस टू फोर्टी तक का आपका कंट्रोल रेंज था। इसका कंट्रोल रेंज देखिए देखिए जीरो पॉइंट थ्री हर्ट्ज पे आप टू हंड्रेड परसेंट रेटेड टॉर्क तक इसके अंदर आप कंट्रोल कर सकते हो। मतलब जैसे ही आप मोटर को स्टार्ट कर रहे हो, जितना आपको टॉर्क चाहिए इनिशियली जीरो आरपीएम से ही, उतना ही टॉर्क आपको वेक्टर कंट्रोल से मिल जाएगा। वेक्टर ड्राइव का इस्तेमाल वहीं होता है जहां पे कम आरपीएम पे या जीरो आरपीएम से ही टॉर्क की जरूरत पड़ती है, हाई टॉर्क की जरूरत पड़ती है। तो ये था वेक्टर कंट्रोल। और ओपन लूप वेक्टर कंट्रोल के अंदर कोई फीडबैक के लिए इनकोडर वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसलिए इसको open loop vector control method बोला जाता है। अब देख लेते हैं क्लोज लूप वेक्टर कंट्रोल। देखिए सेम काम करता है जैसे ओपन लूप काम करता है, सिर्फ क्या डिफरेंस है, एक एक्स्ट्रा इनकोडर का इस्तेमाल किया जाता है, उस एक्स्ट्रा इनकोडर से फीडबैक मिल जाता है फिर से, और, और ज़्यादा प्रिसाइजली मैं कंट्रोल कर पाता हूँ। मतलब जो क्लोज लूप वेक्टर है वो ओपन लूप वेक्टर से भी और बढ़िया तरीके से मोटर की स्पीड और टॉर्क को कंट्रोल कर सकता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक एक्सटर्नल इनकोडर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, वही बताया गया है, when encoder is used with open loop vector method it is called close loop vector control method. देखिए वही डेफिनेशन जो भी मैंने आपको समझाई कि जब ओपन लूप वेक्टर के साथ एक इनकोडर का इस्तेमाल कर लिया जाता है उसको क्लोज लूप वेक्टर कंट्रोल बोलते हैं, और क्लोज लूप वेक्टर कंट्रोल में ओपन लूप से और भी ज़्यादा तरीके से जो मोटर की स्पीड और टॉर्क है उसको प्रिसाइजली कंट्रोल किया जा सकता है। <coughs> ठीक है जी, sorry. Encoder feedback pair with vector control method allow 200% motor starting torque at 0 RPM। देखिए वहां पे कितना था, 0.5 हर्ट्ज आपको मिल रहा था ओपन लूप के अंदर, बट जैसे ही आप क्लोज लूप वेक्टर के अंदर आए, आप जैसे ही मोटर को स्टार्ट कर रहे हो तो आप जो रेटेड टॉर्क है, यहाँ पे रेटेड टॉर्क की बात हो रही है, वो 200% तक ले सकते हो। मतलब पहला ही रोटेशन स्टार्ट और जितना मैक्सिमम टॉर्क है वो आपको मिल जाएगा। इसका क्या मतलब है, मतलब जब वीएफ कंट्रोल के अंदर एक मोटर को चला रहा हूं मैं, और जब 1800 आरपीएम पे मोटर घूमेगी, मैक्सिमम आरपीएम पे जब घूमेगी 1800 आरपीएम अगर मान लीजिए उसके मैक्सिमम है, उस पे वो घूमेगी, जितना टॉर्क आपको 1800 आरपीएम पे मिल रहा होगा उतना ही टॉर्क आप क्लोज लूप वेक्टर के अंदर जीरो आरपीएम से ले सकते हो। उसके अंदर आपका टॉर्क कम होता चला जाएगा वीएफ कंट्रोल में। जैसे ही आप फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज करोगे आपके आरपीएम आधे हो जाएंगे, 900 आरपीएम हो जाएंगे आपके, बट आपका टॉर्क भी आधा हो जाएगा। बट वेक्टर कंट्रोल के अंदर क्या होगा, आपकी फ्रीक्वेंसी चाहे कितनी है, आपका टॉर्क जितना चाहिए उतना टॉर्क आप अचीव कर पाओगे। टॉर्क और फ्रीक्वेंसी इंडिपेंडेंटली आप कंट्रोल कर सकते हो वेक्टर कंट्रोल मेथड के अंदर। तो इसके अंदर आप ज़ीरो आरपीएम से ही उठा सकते हो क्लोज लूप वेक्टर कंट्रोल के अंदर, ठीक है। इसके अंदर क्या है, टॉर्क को कंट्रोल करने की भी एबिलिटी होती है। जो क्लोज लूप होता है इसको हम मोटर टॉर्क कंट्रोल मोड के अंदर भी चला सकते हैं कि मैं सिर्फ टॉर्क टॉर्क को कंट्रोल करना चाहता हूँ, वो चीज़ के अंदर भी कर सकता हूँ। मैं स्पेशली डेडिकेटेड जहाँ पे टॉर्क को कंट्रोल करना है उनको भी चला सकता हूँ। ये वहाँ के लिए बनाया गया है जहाँ पे लो स्पीड के अंदर हाई टॉर्क की रिक्वायरमेंट रहती है। एप्लीकेशन जैसे आपके एलिवेटर हो गए, क्रेन्स हो गए, मान लीजिए कोई आपकी क्रेन है, अब वो तो आपने लोड पर खड़ा कर रखा है, क्रेन के अंदर कुछ आपने लटका रखा है और उसके अंदर आपने कोई मोटर लगा रखी है। अब वो जो मोटर पहले आरपीएम से घूमेगी, अगर उसको टॉर्क नहीं मिलेगा तो वो लोड को उठा ही नहीं पाएगी। उसको पहले ही घूमने के लिए जीरो आरपीएम से क्या चाहिए, हंड्रेड परसेंट टॉर्क चाहिए। तो वो आपको अचीव करने के लिए वेक्टर टाइप ड्राइव का लगाना पड़ेगा। इस तरीके की अगर आपकी एप्लीकेशन है तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि वेक्टर कंट्रोल क्या होता है और कैसे कंट्रोल करता है। अब बात ये निकल के आती है कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी ड्राइव कौन सी है। आपने मेरी सारी कहानी सुन ली कि जी VFD होती है, वीएफ होता है, वेक्टर होता है, ओपन लूप होता है, ये होता है, वो होता है। आपको कैसे पता चलेगा? और मैंने आपको एक बात ये भी बताई कि सभी VFD एक ही तरीके से काम करती हैं, चाहे वो आपकी वीएफ कंट्रोल हो चाहे आपकी वेक्टर कंट्रोल हो, अंदर सभी की एक ही काम होगा, सिर्फ जो कैलकुलेशन का मेथड है वो अलग रहता है, जिसके विद रिस्पेक्ट वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी को वो एडजस्ट करते हैं। बाकी बेसिक जो काम करने का तरीका है वो सेम रहता है, रेक्टिफायर होगा, कैपेसिटर होगा, आईजीबीटी होगी। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी ड्राइव के अंदर क्या फंक्शन है, आपकी कौन सी ड्राइव है और इनको यूज़ कैसे करना है, इनको यूज़ कैसे करना है जो अलग अलग फंक्शन दिए गए हैं। देखिए जो फंक्शन यूज़ करने हैं वो डिसाइड होते हैं पैरामीटर से। वो किससे डिसाइड होते हैं? पैरामीटर से। VFD के अंदर पैरामीटर दिए जाते हैं, उन पैरामीटर को सेट करके हम VFD को यूज़ कर सकते हैं अलग अलग मोड में। बहुत सारी VFD ऐसी भी आती हैं जिनमें आपको वीएफ कंट्रोल मेथड तो मिलेगा ही मिलेगा, वेक्टर कंट्रोल भी मेथड मिल जाता है। आप चाहे तो उसको वीएफ कंट्रोल की तरह यूज़ कीजिए, चाहे तो आप वेक्टर कंट्रोल की तरह यूज़ कीजिए। अब यूज़ कैसे करोगे ये पैरामीटर के अंदर डिसाइड होगा। आप एक पैरामीटर सेट कर दोगे, उसके अंदर आपको VFD है, वीएफ कंट्रोल के अंदर चलेगी। एक दूसरा पैरामीटर होगा, उसके अंदर कुछ आप वैल्यू सेट कर दोगे तो आपकी VFD वेक्टर कंट्रोल के अंदर चलेगी। तो आपको ये सारा कुछ कैसे सेट करना है, पैरामीटर के सहायता से सेट करना है। कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ अभी। देखिए अब आपको सबसे पहले कैसे पता चलेगा कि आपकी जो VFD है वो कौन से टाइप की VFD है, उसके लिए आप उसका डाउनलोड कर लीजिए उस VFD का कैटलॉग। देखिए मैं यहाँ पे मित्सुबिशी की VFD का रेफरेंस ले रहा हूँ और मैंने उसका यहाँ पे कैटलॉग जो है वो डाउनलोड कर रखा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मित्सुबिशी की VFD का कैटलॉग। देखिए मेरे पास यहाँ पे एक D D seven hundred series Mitsubishi की चलती है, तो मेरे पास उसी का मैंने एक ही कैटलॉग डाउनलोड कर रखा है। आपको कुछ नहीं करना, ये डाउनलोड करने के लिए सिंपल गूगल को ओपन कीजिए और आपकी जो भी VFD है, चाहे वो किसी भी कंपनी की है, चाहे वो ए बी बी, पैनासोनिक, जो भी आपकी कंपनी है या स्कावा जो भी है, आप उसका मॉडल नंबर और पीछे लिखिए कैटलॉग डाउनलोड और आपका डाउनलोड हो जाएगा। या फिर उसका आप यूज़र मैनुअल डाउनलोड कर लीजिए कि इस VFD का पर्टिकुलर मॉडल नंबर का यूज़र मैनुअल, तो आपके पास ये सारी डॉक्यूमेंट वहाँ से आपको मिल जाएंगे।
अब इस डॉक्यूमेंट को जब आप पढ़ोगे तो इसमें उसने बता रखा होगा कि कैसे क्या है। देखिए यहाँ पे कंटेंट और ये सारी चीज़ें इसने बता रखी है, स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन, जो भी आउटलाइन, डायमेंशन वगैरह और सब कुछ। तो हमें इसके स्पेसिफिकेशन के अंदर चलना है। हमें कहाँ चलना है? स्पेसिफिकेशन के अंदर चलना है, ठीक है। ये इसके फीचर वगैरह बता रखे हैं, जैसे ये जो मॉडल इस्तेमाल हो रहा है इसके अंदर क्या क्या फीचर है वो यहाँ पे बता रखे हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ स्पेसिफिकेशन जहाँ पे इसके दे रखे होंगे, ठीक है जी। देखिए सबसे पहले तो यहीं पे इसने दे दिया one fifty, one fifty percent one hertz high starting torque by general purpose magnetic flux vector control. यहाँ पे देखिए इसने कौन सा मेथड यूज किया है, मैग्नेटिक फ्लक्स वेक्टर कंट्रोल को यूज किया है, ठीक है। तो ये जो VFD है ये क्या है, इसके अंदर आपको वेक्टर कंट्रोल मिल रहा है। आपको यहीं से पता चल जाएगा कि यहाँ से आपको वेक्टर कंट्रोल मिल रहा है। अब अभी, अभी सिर्फ ये देखो कि पता कैसे चलेगा क्या क्या फंक्शन है, फिर सेट कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी आप नीचे चलते जाओगे तो एक स्पेसिफिकेशन का आपका आएगा। देखिए ये आ गया, आपको स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन के अंदर चले जाना है। ये देख रहा है आपको स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन। देखिए ये मॉडल के हिसाब से स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन दिखाई दे रहे हैं। देखिए मैंने आपको एक क्लासिफिकेशन बताया था, थ्री फेज 200 वोल्ट, 220 वोल्ट, 200 वोल्ट एक ही बात है। तो यहाँ पे देखिए वो, वो बता रखा है, क्लासिफिकेशन कर रखा है। फिर मैंने आपको चार सौ, चार सौ चालीस या 415 वोल्ट का बताया था, वो यहाँ पे क्लासीफाई कर रखा है। देखिए दोनों अलग-अलग बना रखी हैं और उसी के अकॉर्डिंग से इनकी स्पेसिफिकेशन भी है ड्राइव की। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपका जो इनपुट वोल्टेज का मैंने बताया था वो कितने वोल्ट का है और उसी के अकॉर्डिंग आपको आपका स्पेसिफिकेशन भी लेके चलना है। तो यहाँ से एक चीज़ आपको क्लियर होगी, ये पता चलेगा कि क्या है, कितने वोल्टेज है। अब उसके अकॉर्डिंग जब आप नीचे चलोगे, चलते जाइए चलते जाइए, ये आ गया कॉमन स्पेसिफिकेशन और आपको ढूंढना है कंट्रोल मेथड, क्योंकि मैं अभी आपको क्या बता रहा हूँ, कंट्रोल मेथड मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए कंट्रोल मेथड के अंदर जब आप जाओगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने आपको बताया ना अभी जो ये VFD का क्लासिफिकेशन होता है, VF control, vector flux, vector control, ये किसके अकॉर्डिंग है, कंट्रोल मेथड के अकॉर्डिंग इनको बोलते हैं। क्या क्लासिफिकेशन है, कंट्रोल मेथड। तो यहाँ पे कंट्रोल मेथड ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कौन सा है, सॉफ्ट पीडब्ल्यूएम कंट्रोल, ठीक है, सॉफ्ट पीडब्ल्यूएम कंट्रोल, इसको क्या वीएफ कंट्रोल बोलते हैं बेसिकली, क्या बोलते हैं, वीएफ कंट्रोल। तो यहाँ पे दे रखा है एक तो वीएफ कंट्रोल, ये देखिए ये VFD कौन सी है, वीएफ कंट्रोल, और साथ में जो भी अगला है वो इसने दे रखा है, देखिए general purpose magnetic flux vector control, मतलब दो कंट्रोल मेथड इस एक पर्टिकुलर मॉडल के अंदर आपको मिल जाएंगे। जो डी सेवन हंड्रेड मॉडल है वो उसके अंदर मित्सुबिशी के अंदर दो मेथड आपको मिल रहे हैं। एक तो कौन सा मिल रहा है, वीएफ कंट्रोल जो है, और एक दूसरा मिल रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स वेक्टर कंट्रोल। तो यहां से आपको पता चलेगा कि आपकी जो VFD है वो कौन से कौन से टाइप की है। अब देखिए जो स्टार्टिंग टॉर्क है वो भी यहाँ पे इसने बता रखा है, ठीक है, सारी चीजें यहाँ पे इसने बता रखी हैं, फ्रीक्वेंसी सेटिंग इसने बता रखी है। जो मैं रेंज की आपको बात कर रहा था, देखिए यहाँ पे इसने zero to six hertz six hertz बता रखा है, वो सारी रेंज इसने यहाँ पे डिफाइन कर रखी है। तो वो जब तक पैरामीटर आपको पता नहीं होंगे, आप इस डॉक्यूमेंट को पढ़ोगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि क्या लिखा हुआ है यार। इसलिए वो सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं, वो बहुत ज्यादा जरूरी है सिलेक्शन के लिए और काम करने के लिए। मान लीजिए आपको आपने मशीन में VFD है, आपकी VFD एक सौ आरपीएम पे चल रही है अभी। अभी कोई बंदा आया, वो कहने लगे कि यार इसकी तो स्पीड ज़्यादा है VFD की, आप इसकी स्पीड ना जो इतनी अभी स्पीड है इससे कम कर दीजिए, इससे आधी से भी आधी कर दीजिए। और आपकी जो VFD लगी है वो वीएफ कंट्रोल लगी हुई है, और आपने सोचा कि फ्रीक्वेंसी से कम हो गई यार, फ्रीक्वेंसी कम कर देता हूँ, स्पीड कम हो जाएगी। आपने ड्राइव की फ्रीक्वेंसी कम करी, आपकी मोटर की स्पीड कम होगी। बट अब उसके अंदर क्या होने लग गया, उसके अंदर अलार्म आने लग गया, आपके ओवरलोड के अलार्म आने लग गए, ओवर करंट के अलार्म आने लग गए। क्यों? क्योंकि आपकी जो ड्राइव थी वो तो सिंपल थी वीएफ कंट्रोल, आपने जो फ्रीक्वेंसी है वो इतनी कम कर दी, इनिशियल टॉर्क उसके अंदर मिल ही नहीं सकता, और आपका जो इनिशियल टॉर्क है एप्लीकेशन के अंदर ज़्यादा है, और अब आप उसके अंदर स्ट्रगल कर रहे हो कि यार अलार्म आ रहे हैं, चल नहीं रही कन्वेयर, बार बार बंद हो रही है। अब आपको ये चीज़ पता नहीं है कि यार VFD जो लगी है वो किस टाइप की लगी है, VFD control है या वेक्टर कंट्रोल है। वेक्टर कंट्रोल है तो पैरामीटर सेट कर दूं, टॉर्क बढ़ा दूं पैरामीटर से, और वीएफ कंट्रोल है तो वीएफ कंट्रोल के अंदर तो इनिशियल टॉर्क इतना मिल ही नहीं पाएगा, तो ये तो अगर इतने कम आरपीएम पे चलानी है ड्राइव इस मोटर चला, चल ही नहीं पाएगी इस कन्वेयर के अंदर, यहाँ पे ड्राइव को चेंज करने की जरूरत पड़ जाएगी। तो ये चीज़ें अगर आपको सारी पता होंगी कि देखिए जी इतनी रेंज होती है, इस टाइप की ड्राइव है, इतना ही कंट्रोल कर सकते हो, वो डॉक्यूमेंट निकाल के जब आप सामने वाले बंदे को दिखाओगे जी देखिए ये नहीं चल पाएगी ड्राइव, ये इतना ही कर सकती है, तो आपकी बात को वो समझेगा और आप उस प्रॉब्लम से निकल जाओगे। अब अगर आपको ये बात पता ही नहीं होगी, आप लगे रहोगे, कभी कुछ चेंज करोगे, कभी कुछ चेंज करोगे, कभी कुछ करते रहोगे, आप वहाँ पे आर एन डी कलाकारी करते रहोगे और आपकी प्रॉब्लम का समाधान होने वाला नहीं है। तो नॉलेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैंने ये सारी चीज़ें समझाई हैं, क्योंकि बहुत सारे बंदे मेरे से पूछते हैं, कोई मैसेज करता है सर ये हो रहा है, ऐसा आ रहा है, वैसा आ रहा है, वो इस लैक ऑफ नॉलेज की वजह से होता है। तो इन सारी चीज़ों को समझ लो, तो जो जो प्रॉब्लम रेगुलर बेसिस पे फेस कर रहे हो उन सभी से आप बाहर निकल जाओगे। बट समझने वाली चीज़ है, देखो ऐसे समझ में नहीं आती, हो सकता है कि वीडियो एक बार देखो समझ में ना आए, वीडियो को दोबारा देखो, तीन बार देखो, चार बार देखो, क्योंकि ये नॉलेज, ये इन्फॉर्मेशन आप चाहे यूट्यूब खंगाल लेना, चाहे इंटरनेट खंगाल लेना, आपको कहीं नहीं मिलने वाली। ये एक्सपीरियंस बेस्ड नॉलेज है। मैं खुद दस बारह साल से काम कर रहा हूँ, उसके बाद मैं ये नॉलेज ले पाया हूँ और मैं आपको डायरेक्ट दे रहा हूँ। तो ये समझने वाली चीज़ें हैं, थोड़ा टाइम लग सकता है, कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है, बट समझने की होती हैं। एक बार में ना समझ आए तो दोबारा, तिबारा, चार बार, पांच बार उस चीज़ को देख के समझो। मेरे को नहीं लगता कि इसके अंदर अब कुछ ऐसा बच गया होगा कि कोई इस बंदा इसको समझ ना पाए। तो ये तो था जी सर इसके बारे में कि क्यों ज़रूरी है, कैसे ज़रूरी है। तो अभी देख लेते हैं, फिर से अपने टॉपिक की तरफ लौटते हैं कि कैसे क्या है। तो इसके अंदर देखिए सारे करैक्टरिस्टिक्स आपको मिल जाएंगे, मैनुअल टॉर्क बूस्ट आपको मिल जाएगा, जो जो चीज़ें आप कर सकते हो वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब यहाँ पे देखिए ये जो VFD है वो कैसे है, दो टाइप से है, एक तो वीएफ कंट्रोल है और यहाँ पे दे रखा है वीएफ कंट्रोल और एक general purpose magnetic flux control. अब आपकी मर्जी है, आप चाहे इसको वीएफ कंट्रोल में यूज़ करो और चाहे इसको इस वेक्टर कंट्रोल में यूज़ करो। अब ये कंट्रोल कैसे होगा कि आपकी ड्राइव किस मोड में चलेगी, ये आपको पैरामीटर से सेट पता चलेगा। अब देखिए ये मैंने दूसरी मैनुअल डाउनलोड कर लिया है इसकी, ये इसकी पैरामीटर मैनुअल है, देखिए इसकी क्या है, पैरामीटर मैनुअल है उसी की। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है adjustment of the output torque current of the motor, ठीक है, acquiring large starting torque at low speed torque, general purpose magnetic flux वेक्टर कंट्रोल, यही बताता आ रहा था मैं आपको कि वेक्टर कंट्रोल क्या होता है। पैरामीटर नंबर 71, पैरामीटर नंबर 80, इसने दो पैरामीटर दे रखे हैं भाई, पैरामीटर नंबर 71 और पैरामीटर नंबर 80। ये देखिए पैरामीटर नंबर 71 और पैरामीटर नंबर 80। इस पैरामीटर के अंदर सेट करके आप अपनी मोटर का जो कंट्रोल मेथड है उसको डिसाइड कर सकते हो। देखिए जो पैरामीटर नंबर 80 है, आप यहाँ पे वीएफ कंट्रोल यूज़ करना है आपको, तो ये वैल्यू सेट कर दो आप इसके अंदर 9999 आप डाल दो, आपका वीएफ कंट्रोल के अंदर चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो ये मोटर अप्लाइड वाला है, इसके अंदर आपकी ये सेटिंग रेंज दे रखी है, ये सेटिंग रेंज आप इसके अंदर डाल दोगे तो ये आपका general purpose magnetic flux vector control चलेगा। अभी समझना है इन सारी चीज़ों का मैं प्रैक्टिकल आपको करके दिखाऊंगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको पैरामीटर में कैसे सेट होती हैं, कैसे क्या होती हैं, वो एक अलग वीडियो है, उसके अंदर मैं आपको करके दिखाऊंगा। अभी सिर्फ समझना है कि एक ड्राइव है जिसके अंदर आपको अलग अलग मेथड मिलेंगे, वो कैसे मिलेंगे, उनके लिए पैरामीटर मिलेंगे, वो पैरामीटर आप मैनुअल से जाके निकालोगे। जैसे इसके अंदर पैरामीटर 71 और 80, ये कैसे निकलते हैं, कैसे क्या होता है, एक अलग काम है। अभी सिर्फ समझना है कि होता क्या क्या है और क्या क्या आप कर सकते हो। तो वहां पे जाके कुछ वैल्यू आपको सेट करनी होंगी, ये अलग अलग मॉडल के अकॉर्डिंग अलग अलग होंगी, अलग अलग मैन्युफैक्चरर के अकॉर्डिंग अलग अलग होंगी। तो ये वैल्यू आप जैसे ही सेट कर दोगे, आपकी ड्राइव है उसके अंदर जो मेथड आपने सेट किया होगा वैसे चलने लग जाएगी। अब देखिए कंट्रोल मोड के अंदर यहाँ पे लिख भी रखा है, देखिए यहाँ पे इसने और समझा रखा है, VF control initial setting है, general purpose magnetic flux vector control are available with this inverter. मतलब ये जो इन्वर्टर का मॉडल है डी सेवन हंड्रेड, इसमें वीएफ कंट्रोल और ये जो general purpose magnetic flux vector control है, ये दोनों ही मोड अवेलेबल है, ठीक है। वीएफ के बारे में थोड़ा सा इसने बताया, देखिए जो मैं आपको बता रहा था, VF control is for controlling frequency and voltage so that the ratio of frequency and voltage is constant when changing the frequency. यही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि वीएफ कंट्रोल के अंदर क्या होता है जी, वोल्टेज और जो फ्रीक्वेंसी है उसको आपस में सिंक किया जाता है, उसका एक लेवल है वो बराबर रखा जाता है, जो रेशो है उसको बराबर रखा जाता है, जिससे कि स्मूथली ऑपरेशन हो पाए, स्पीड आप कंट्रोल इजीली कर पाओ। अब अगला देखिए, general purpose magnetic flux vector, इसके बारे में बताया गया है। Control divides the inverter output current into an excitation current and torque current by the vector calculation. मैं आपको वही बता रहा था कि ये कैसे होता है, कैलकुलेशन की वजह से होता है। ये कौन सी कैलकुलेशन यूज कर रहा है, वेक्टर कैलकुलेशन यूज कर रहा है। And make the voltage composition to flow a motor current which meets the load torque. मतलब कि ये एक वेक्टर कैलकुलेशन करेगा और उस वेक्टर कैलकुलेशन की वजह से मोटर का जो करंट है उसको बढ़ा देगा और वो करंट बढ़ने की वजह से आपको ज़्यादा टॉर्क मिल जाएगा। इसके अंदर ऐसा नहीं होगा, वीएफ कंट्रोल सिर्फ क्या करेगा, वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के लेवल को मैच करेगा। यहाँ पे ये क्या करेगा, वेक्टर कैलकुलेशन करके करंट को बूस्ट कर देगा, जिससे कि आपको ज़्यादा करंट मिल जाए। तो इसने उन दोनों मेथड के बारे में बता भी दिया कि कैसे होगा, क्या होगा। मैनुअल में पैरा पैरामीटर भी दे दिया, कैटलॉग से आपको पता चल गया कि VFD के अंदर आपको क्या-क्या मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप जो भी VFD यूज़ कर रहे हो उसके बारे में अपनी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो और अपनी VFD जो भी आपको रिक्वायरमेंट है, जो भी आप परचेज करके लाए हो, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी VFD को सेट भी कर सकते हो। और एग्जाम्पल देख सकते हो, जैसे ये दूसरी सीरीज है इसकी ए एट हंड्रेड, इसको आप देख सकते हो। इसके भी मेरे पास ये जैसे कैटलॉग है, इसके कैटलॉग में आप जाइए, आपको ये बताएगा कि ये किस तरीके की ड्राइव है, क्या क्या ये यूज़ करती है। अब ये जर्नल इसके बारे में बता रखा है, ठीक है। ये देखिए सबसे पहले ही the enhance real sensorless vector control, कौन सा है? सेंसरलेस, मतलब बिना इनकोडर वाला जो वेक्टर कंट्रोल ओपन लूप मैंने बताया था वो इसके अंदर इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। और इसके अंदर एप्लीकेशन भी देखिए इसने बता रखी है कि ये ड्राइव किस एप्लीकेशन के लिए, मिलिंग वगैरह के लिए मैं बता रहा था। देखिए लाइन कंट्रोल के लिए यहाँ पे देख रहे हो इस तरीके की एप्लीकेशन, ड्रिलिंग के लिए मैंने आपको बताया था मशीन टूल में देखिए इसके लिए इस तरीके की एप्लीकेशन। अब यहाँ पे देखिए इसने हाई स्पीड वीएफ कंट्रोल का डिफरेंस भी यहाँ पे इसको समझा रखा है कि कैसे कैसे क्या होता है। वीएफ कंट्रोल के अंदर देखिए अप्रोक्सीमेट 1.5 टाइम्स मैंने आपको बताया था, यहाँ पे 3.3 टाइम्स, ठीक है। वेक्टर कंट्रोल के अंदर आप लोड को कंट्रोल कर सकते हो, सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें यहाँ पे ग्राफ बना बना के इसने समझा रखी हैं। तो आपका जो भी पर्टिकुलर मॉडल है उसको आप डाउनलोड करो और आप चलाओ, ठीक है। मेन सर्किट कैसे होगा, वायरिंग कैसे होगी, वो सारी चीज़ें आपको बता रखी हैं। एप्लीकेशन देखिए, देखिए बता रखा है, इस तरीके की एप्लीकेशन में आपका इस्तेमाल हो जाएगा। तो आपका जो भी ड्राइव आपका लगा हुआ है उसके कैटलॉग वगैरह से और मैनुअल वगैरह से आप ये सारी चीज़ें निकाल सकते हो। इसका भी सेम देखिए एफ आर एट हंड्रेड का मैंने मैनुअल डाउनलोड कर रखा है, इसके अंदर भी आपको पैरामीटर मिलेंगे जहां से आप कर पाओगे। देखिए देखो कंट्रोल मेथड मैंने आपको बताया था, ये सारे क्या है, कंट्रोल मेथड है। अभी देखिए ये दे रखा है कंट्रोल मेथड, ये इसकी मैनुअल मैंने डाउनलोड कर रखी है। कंट्रोल मेथड देखिए vector control and rear sensorless vector control, ठीक है। यहाँ पे जो जो पैरामीटर है वो सारे आपको लो स्पीड, रेंज, टॉर्क, जो जो चीज़ें आपको सेट करने के हैं वो आप यहाँ पे जाओगे और यहाँ पे आप अपना सेट कर सकते हो। ये इसने बता रखा है कि कैसे काम करता है मेरा मेथड, ठीक है। टॉर्क और करंट को देखिए यहाँ पे टॉर्क करंट ले रखा है। मैंने जो आपको वीएफ कंट्रोल के अंदर ग्राफ दिखाया था वहाँ पे वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी दिखाया था। यहाँ पे देखिए टॉर्क के विद रिस्पेक्ट इसने समझा रखा है कि सारी चीज़ें आप कंट्रोल कर सकते हो। और आगे इसने पैरामीटर दे रखे होंगे, उन पैरामीटर की सहायता से आप <coughs> जो भी आपका है उसको कर सकते हो। देखिए सिलेक्शन ऑफ कंट्रोल मेथड है ना, control mode wise setting, parameter number eight, parameter number eight हज़ार आठ सौ और पैरामीटर नंबर चार सौ इक्यावन कंट्रोल मेथड सिलेक्शन, ये पैरामीटर दे रखा है। इस पैरामीटर के अंदर कुछ वैल्यू दे रखी होंगी उसने, उस वैल्यू को जैसे आप सेलेक्ट करोगे एक वैल्यू पे आपका एक मेथड चलेगा, एक वैल्यू पे आपका एक मेथड चलेगा। <coughs> सॉरी, तो इस तरीके से आप जो भी मेथड अपना वीएफ आपका ड्राइव के अंदर उसको आप सेट कर सकते हो और अपनी मोटर को कंट्रोल कर सकते हो। अब देखिए वापस लौटते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। अब यहाँ पे जो आपका आ रहा था, मैं आपको बता रहा था अलग अलग कंट्रोल मेथड के बारे में। इसमें देखिए जो कंट्रोल मेथड है वही का सभी का मैंने कंपैरिजन का चार्ट बना रखा है कि किसके अंदर आपको क्या मिलता है, रेंज के बारे में बता रखा है। देखिए वीएफ जो कंट्रोल है इसमें जो आप रेंज कंट्रोल कर सकते हो one raise to forty, open के अंदर आप कर सकते हो वन रेस टू हंड्रेड, और यहाँ पे आप कर सकते हो वन रेस टू इतनी। स्पीड कंट्रोल का आपको दे रखा है कि स्पीड कंट्रोल आपको कैसे कैसे क्या क्या मिलेगा, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बताई गई हैं। स्पीड कंट्रोल तो आप सभी में सभी में कर सकते हो, वीएफ कंट्रोल से भी आपकी स्पीड कंट्रोल हो सकती है।
ठीक है जी, टॉर्क कंट्रोल जो है आपका वीएफ कंट्रोल के अंदर आपको नहीं मिलेगा टॉर्क कंट्रोल। ओपन लूप के अंदर आप टॉर्क भी कंट्रोल कर सकते हो, क्लोज लूप वेक्टर के अंदर आप भी टॉर्क कंट्रोल कर सकते हो। पोजीशन कंट्रोल नहीं कर सकते आप, ना ही वीएफ कंट्रोल में कर सकते हो, ओपन लूप के अंदर भी नहीं कर सकते। जो क्लोज लूप है उसके अंदर आप पोजीशन को भी कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, तो इस चार्ट को आप एक बार पढ़ लीजिए, आराम से देख लीजिए। जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वही टेक्निकल डेफिनेशन के अंदर लिखी गई हैं, तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। अब देखिए मोटर का भी सीन रहता है। जो वीएफ कंट्रोल है उसके अंदर आप स्टैंडर्ड मोटर यूज होगी आपकी, ओपन लूप वेक्टर कंट्रोल के अंदर भी स्टैंडर्ड मोटर होगी आपकी। बट जो क्लोज लूप वेक्टर कंट्रोल है इसके अंदर आपकी डेडिकेटेड वेक्टर कंट्रोल मोटर आती है। कंट्रोल लूप का जब भी आप इस्तेमाल करोगे तो की मोटर भी अलग होगी, डेडिकेटेड मोटर होगी। ठीक है, जो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई वही यहाँ पे लिखी हुई हैं, आप आराम से एक बार इनको पढ़ लीजिए। टेक्निकल आपको डेफिनेशन यहाँ से मिल जाएगी। इंटरव्यू वगैरह में अगर कोई पूछ रहा है तो ये टेक्निकल डेफिनेशन के टर्म में आप बताओगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो अभी तो था VFD के अंदर कंट्रोल मेथड के बारे में। अब देख लेते हैं कि VFD के अंदर जो कंट्रोल होते हैं, जो स्टार्ट सिग्नल का ऑपरेशन है, उसके अकॉर्डिंग VFD कितने टाइप का होता है। अभी मैंने आपको किस क्या बताया, कंट्रोल मेथड बताए, वो सारी चीज़ I hope आपको समझ में आ गई होगी, अब रिपीट करने की जरूरत नहीं है। अब यहां से आगे पढ़ेंगे कि VFD को जो स्टार्ट करना है, जो स्टार्ट करने के तरीके हैं वो कितने होते हैं। VFD को स्टार्ट करने के मतलब VFD को मेरे को स्टार्ट और स्टॉप करना है, वो कितने तरीके हैं। तो types of control in VFD, ये हमारे दो टाइप के होते हैं, एक तो टू वायर कंट्रोल और एक थ्री वायर कंट्रोल। इसके अंदर भी बहुत सारे बंदे पूछ रहे हैं कि क्या होता है, कैसे होता है, वो चीज़ भी अभी आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगी, आप इसको ध्यान से देखिएगा। ये क्या है, ये VFD का स्टार्टिंग मेथड है कि VFD चलेगी कैसे। VFD को आपको चलाने के लिए जो वायरिंग करनी है, VFD पे जो रन कमांड भेजना है, वो आपका रन कमांड कितने मेथड से जा सकता है वो यहाँ पे ये बता रहा है। देखिए टू वायर कंट्रोल और three wire control, two wire control और थ्री वायर कंट्रोल, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो ये दो स्विच लगे हुए हैं इनकी सहायता से मैं रिमोटली इस VFD को फॉरवर्ड और रिवर्स रोटेट कर रहा हूँ। मैं इस वाले मेथड की अभी बात कर रहा हूँ, अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो किसकी बात कर रहा हूँ, इस वाले मेथड की बात कर रहा हूँ कि ये जो VFD है इसको कैसे मैं स्टार्ट और स्टॉप करूंगा एक स्विच की सहायता से। और जो पिछले कंट्रोल मेथड थे जो मैंने आपको बताया वीएफ कंट्रोल और वेक्टर कंट्रोल, वो क्या थे, जो यहाँ से जो ये आउटपुट जा रही है मोटर पे, इसमें जो वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी है उसके रेशो को सेट करना कि यहाँ से आप स्पीड और टॉर्क को कंट्रोल कर पाओ, वो इसके मेथड थे। अब जो बात होगी, जो ये VFD पे यहाँ पे रन और स्टॉप होगा इन स्विच की सहायता से, इसकी जो वायरिंग है वो वायरिंग कैसे होगी उसके अकॉर्डिंग दो टाइप के कंट्रोल हैं, टू वायर कंट्रोल और थ्री वायर कंट्रोल।
ठीक है जी, तो आपको टू वायर कंट्रोल के अंदर क्या रहता है, ये सिंपलेस्ट मेथड रहता है two wire control. Two wire control के अंदर क्या रहता है, हम दो ही वायर का इस्तेमाल करते हैं VFD को चलाने के लिए। इसके अंदर हम फॉरवर्ड और रिवर्स मोटर को चलाते हैं। ठीक है जी, एक सिंपलेस्ट मेथड है जिसमें दो वायर की सहायता से VFD को चला दिया जाता है। ठीक है, इसके अंदर कोई भी अलग से स्टॉप कमांड नहीं दी जाती, सिर्फ जब तक आप बटन दबा के रखोगे आपकी स्टार्ट कमांड ऑन रहेगी, आपकी मोटर जो है वो चलती रहेगी। जैसे ही आपकी स्टार्ट कमांड बंद हो जाएगी मोटर आपकी बंद हो जाएगी। आपको अलग से एक्स्ट्रा स्टॉप कमांड देने की जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ दो ही बार से आपका चल जाता है, इसलिए आपको टू वायर मेथड बोला जाता है। ठीक है, दो फॉरवर्ड और जो रिवर्स कमांड है वो स्विच के थ्रू दी जाती है। वो स्विच आपके कुछ भी हो सकते हैं, plc से चला रहे हैं तो कोई रिले वगैरह हो सकता है आपका, plc से एक आउटपुट चलेगा, आउटपुट से आपका एक रिले चलेगा, उस रिले के थ्रू आप फॉरवर्ड या रिवर्स की कमांड दे दोगे। आपकी जो एक रिले है फॉरवर्ड वाली रिले जब तक ऑन रहेगी आपकी मोटर फॉरवर्ड घूमती रहेगी, जैसे ही वो रिले बंद हो जाएगी आपकी मोटर बंद हो जाएगी। जैसे ही आपकी रिले वाली आउटपुट ऑन होगी, रिवर्स वाली रिले ऑन होगी, आपकी मोटर जो है वो रिवर्स के अंदर घूमने लग जाएगी। और अगर सेम काम बटन की सहायता से कर रहे हैं तो आपको बटन जब तक आप दबा के रखोगे तब तक आपकी मोटर चलती रहेगी, जब आप बटन छोड़ दोगे तो मोटर आपकी बंद हो जाएगी। यहाँ पे देखिए बता रखा है सिर्फ कुछ नहीं करना, VFD के कंट्रोल टर्मिनल होंगे। ये कैसे पता चलेगा, ये भी मैनुअल से पता चलेगा, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि कैसे देखते हैं। अभी सिर्फ समझिए कि मेथड क्या होता है। VFD पे एक टर्मिनल होगा जहाँ पे आपको कॉमन मिल रहा होगा, ये 24 वोल्ट लिखा है, ये अलग अलग मॉडल के अंदर कुछ भी हो सकता है, जैसे मित्सुबिशी के अंदर SD या PC लिखते हैं, ठीक है, तो आपका ये कुछ भी टर्मिनल हो सकता है। तो यहाँ से ये जो 24 वोल्ट है, यहाँ से आप एक वायर को उठाओगे और जो भी आपके दो स्विच है, आप एक फॉरवर्ड का टर्मिनल होगा वहाँ पे, एक रिवर्स का होगा, और उन स्विच के थ्रू आप ड्राइव पे डोल दोगे, जोड़ दोगे इनको। और जब ये स्विच आपका प्रेस होगा तो मोटर आपकी फॉरवर्ड घूमेगी, जब आपका ये वाला स्विच प्रेस होगा तो मोटर आपकी रिवर्स मोड के अंदर घूमेगी। तो ये था सिंपल सा टू कंट्रोल वायर मेथड। सिर्फ मोटर को क्या करता है, स्टार्ट और स्टॉप करता है, सिर्फ दो वायर के थ्रू, एक्सटर्नल स्टॉप की जरूरत नहीं होती, इसलिए इसको टू वायर कंट्रोल मेथड बोला जाता है। अब इसकी वायरिंग के बारे में मैं आपको बता बता देता हूँ। ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि VFD पे तीन टर्मिनल मिलेंगे, उन तीन टर्मिनल से वायरिंग करनी है। अब थोड़ा सा VFD पे बता देता हूँ। जैसे आपकी ये VFD है, VFD पे आपको यहाँ पे टर्मिनल दिए गए होंगे, ये टर्मिनल कौन से कैसे होते हैं मैनुअल से आइडेंटिफाई हो जाएगा। ठीक है, जब प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा तो वहाँ पे इन टर्मिनल के बारे में बताऊंगा कि कैसे पता चलता है। अभी सिर्फ मेथड को समझिए कि वायरिंग कैसे होती है। यहाँ पे तीन टर्मिनल होंगे, एक टर्मिनल आपका कॉमन होगा। ठीक है, अब इसको चलाने के लिए आपको चाहिएगा एक तो बटन स्टार्ट जिससे रिवर्स करोगे, एक बटन जिससे फॉरवर्ड करोगे। ठीक है, दो बटन के थ्रू आपका एक कंट्रोल हो जाएगा। सीधा एक आपका कॉमन होगा जो मैंने आपको 24 वोल्ट बताया अभी, या आपका कुछ और नाम हो सकता है, ये आपके ड्राइव के मैन्युफैक्चर के अकॉर्डिंग। इस कॉमन से एक वायर आपका रिवर्स वाले बटन पे जुड़ गया जी। ठीक है, एक वायर आपका जुड़ जाएगा फॉरवर्ड वाले बटन पे, तो यहाँ से एक आएगा VFD से एक <clears throat> कॉमन का वायर और दोनों पे लूप हो जाएगा। फिर इस वाले से आपका घूम के सीधा वायर पहुँच जाएगा एक इसके रिवर्स वाले टर्मिनल पे, जो ये रिवर्स वाला आप देख रहे हो इस पे, ठीक है जी। दूसरे बटन से वायर घूम के पहुँच जाएगा फॉरवर्ड वाले टर्मिनल पे, जो आप फॉरवर्ड वाला देख रहे हो। तो ये जो डायग्राम था इसी की मैंने आपको यहाँ पे वायरिंग करके दिखाई है। यहाँ पे देखिए सिर्फ दो ही वायर का इस्तेमाल हुआ है, एक और दो, तो इसलिए इसको टू वायर कंट्रोल मेथड बोला जाता है। जब तक मैं इस बटन को प्रेस करके रखूँगा जो मेरी ये ड्राइव है ये रन मोड में रहेगी। जैसे इस बटन को छोड़ दूंगा ये बंद हो जाएगी, जैसे इसको दबाऊंगा रिवर्स में घूमने लग जाएगी और ड्राइव मेरी ऑन हो जाएगी। जैसे इस बटन को छोड़ दूंगा ड्राइव मेरी बंद हो जाएगी। सेम काम plc के थ्रू कर रहे हैं तो इन बटन की जगह क्या आ जाएगा, रिले आ जाएगा। जब तक फॉरवर्ड वाला रिले ऑन होगा ड्राइव मेरी ऑन रहेगी, जैसे ही फॉरवर्ड वाला बंद होकर रिवर्स वाला ऑन होगा मेरा, रिवर्स में मेरी मोटर घूमने लग जाएगी। जैसे ही रिवर्स वाला बंद होगा और मेरी मोटर वहीं पे स्टॉप हो जाएगी। जो रिले जिस टाइम पे ऑन होगा, फॉरवर्ड वाला ऑन होगा तो फॉरवर्ड घूमेगी, रिवर्स वाला ऑन होगा तो रिवर्स घूमेगी। दोनों में से कोई भी रिले ऑन नहीं होगा तो मोटर मेरी स्टॉप रहेगी। तो ये था टू वायर कंट्रोल मेथड, बिल्कुल सिंपलेस्ट मेथड है। अब देख लेते हैं three wire control method. Three wire control method के अंदर तीन वायर यूज की जाती हैं और अलग से स्टॉप सिग्नल दिया जाता है। स्टॉप सिग्नल जो दिया जाता है वो एनसी पुश बटन के थ्रू या एनसी जो एलिमेंट होता है उसके थ्रू दिया जाता है। आपको इसके अंदर तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, एक स्टार्ट बटन, एक, एक फॉरवर्ड के लिए, एक आपका रिवर्स के लिए और आपका स्टॉप के लिए। ठीक है जी। इसके अंदर <clears throat> जो स्टॉप की वायरिंग है वो अलग से होती है, वही बताया गया है stop command is provided separately. और जो स्टॉप होता है वो क्या होता है, हमेशा एनसी एलिमेंट होता है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि जो स्टॉप है वो चाहे आप इमरजेंसी लो, चाहे आप कोई पुश बटन लो या कोई सिलेक्टर स्विच लो, बट उसके पीछे जो एलिमेंट रहेगा वो हमेशा एनसी ही रहेगा, नॉर्मली क्लोज, आप स्टॉप के अंदर ओपन नहीं ले सकते। ये इसके अंदर हमें खास बात ध्यान रखनी है। और जो फॉरवर्ड और रिवर्स होगी वो आपके एनओ होंगे, उनको आप एनसी नहीं ले सकते। तो थ्री वायर कंट्रोल के अंदर आपको क्या चाहिएगा, स्टॉप के लिए एक एनसी बटन और फॉरवर्ड और रिवर्स के लिए दो बटन आपको चाहिएंगे। और अगर सेम plc के थ्रू करोगे तो एक रिले लगेगी स्टॉप के लिए जिससे आपका एनसी के थ्रू स्टॉप कमांड जाएगी, और दो रिले लगेंगी फॉरवर्ड और रिवर्स जिनके आपके एनओ के थ्रू VFD के ऊपर स्टार्ट फॉरवर्ड की और रिवर्स की आपकी कमांड जाएगी। तो इन <clears throat> जो स्टॉप कमांड है वो आपकी इनिशियली हाई रहती है, ठीक है। In three wire control method first the stop command should be high. जब हम थ्री वायर को करते हैं तो क्योंकि एनसी एलिमेंट आपने जोड़ रखा है तो कॉमन से आपका जाया होगा डायरेक्ट, तो आपकी स्टॉप कमांड इनिशियली क्या रहती है, इसके अंदर हाई रहती है। थ्री वायर मेथड के अंदर क्या रहती है, इनिशियली स्टॉप कमांड हाई रहती है, ठीक है। After the run command it is given. तो ये था थ्री वायर के अंदर स्टॉप कमांड के बारे में, ठीक है। The drive will stop only when the stop command is remove. देखिए अभी मैंने आपको बताया थ्री वायर के अंदर इनिशियली क्या रहती है, आपकी जो स्टॉप कमांड है वो किसके थ्रू जाती है, एनसी पुश बटन के थ्रू जाती है। तो इनिशियली वो क्या रहती है, हाई रहती है। अगर आपको ड्राइव को बंद करना है तो इस स्टॉप कमांड को आपको काटना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा, तभी आपकी ड्राइव रुकेगी। तो आपको चलाने से पहले क्या करना पड़ेगा, स्टॉप कमांड आपकी आनी चाहिए, पहले स्टॉप कमांड आपकी रहेगी।
उसके बाद आपका कोई फॉरवर्ड या रिवर्स का सिग्नल आएगा, जो भी आपका पहले आएगा उसके अकॉर्डिंग मोटर रोटेशन घूमना स्टार्ट कर देगी। मोटर को बंद करने के लिए आपको जो स्टॉप कमांड है उसको काटना पड़ेगा। अभी ये जो डायग्राम है इसमें अभी जो आगे वायरिंग डायग्राम होगा उसमें इसका आपको समझा दूंगा, ये सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। ये सिर्फ इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेशन है, इनको याद कर लेना, आपके काम आएंगे। अब देखिए थ्री वायर कंट्रोल के अंदर क्या होगा, देखिए ऐसे इस तरीके से आपका जो डायग्राम है उसका अरेंजमेंट रहेगा। एक कॉमन रहेगा 24 वोल्ट, उसके थ्रू आपका ये एनसी एलिमेंट लगा हुआ है, इस एनसी एलिमेंट के थ्रू स्टॉप टर्मिनल पे जाएगा। एक फॉरवर्ड रहेगा और एक रिवर्स रहेगा। एक एनओ से आपका फॉरवर्ड पे जाएगा और एक एनओ से आपका रिवर्स के अंदर जाएगा। तो यहाँ पे तीन वायरों का इस्तेमाल हुआ है, एक दो तीन, इसलिए इसको थ्री वायर कंट्रोल बोला जाता है। इसके अंदर स्टॉप की कमांड है वो एक्स्ट्रा दी जाती है, टू वायर के अंदर कोई स्टॉप की कमांड एक्स्ट्रा नहीं होती। ये बेसिक टू वायर और थ्री वायर के अंदर डिफरेंस रहता है। अब इसकी वायरिंग कैसी होगी, देखिए मैं वायरिंग आपको बता देता हूँ। तो वायरिंग करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिएगा एक VFD, एक स्टॉप बटन इसके अंदर आपको जरूरत पड़ेगी, ये आपका कुछ भी हो सकता है बट एनसी होना चाहिए इसके पीछे, ठीक है। एक आपका फॉरवर्ड या रिवर्स के लिए बटन आपको जरूरत पड़ेगी। अब आपको क्या करना है, देखिए 24 वोल्ट कॉमन से सीधा आपका कहाँ पे जाएगा, स्टॉप बटन पे जाएगा। 24 वोल्ट से कहाँ जाएगी वायर, सीधी आपकी जाएगी स्टॉप बटन के ऊपर, ठीक है। और एक आपकी जाएगी कहाँ पे, इस जो फॉरवर्ड या रिवर्स वाला स्विच है उसके ऊपर, ठीक है जी। और फिर स्टॉप बटन से घूम के आपकी आपकी एक वायर आएगी यहाँ पे। ये देखिए सेम डायग्राम है, यहाँ पे 24 वोल्ट देख रहे हो, 24 वोल्ट से एक वायर उठाई कॉमन से, ठीक है, ये गई सीधी स्टॉप पे, और यहाँ से ये मैंने वायर यहाँ पे जोड़ी आगे स्टॉप पे। इसके बाद आगे फिर से कॉमन कर रखी है, लूप कर रखा है। अब फॉरवर्ड वाले वायर से जो फॉरवर्ड वाला बटन है उससे वायर सीधी आ जाएगी आपकी यहाँ पे, एक जो दूसरा बटन है उससे वायर आपकी आ जाएगी सीधी यहाँ पे। तो फॉरवर्ड रिवर्स की इस तरीके से आपकी वायरिंग हो जाएगी। यहाँ पे आप देखोगे तो 24 वोल्ट से उठाया सीधा एनसी के थ्रू लेके चला गया और फिर फॉरवर्ड रिवर्स के थ्रू दो वायरों को और ले आया। तो टोटल कंट्रोल की कितनी वायरिंग होगी, तीन होगी, एक स्टॉप के लिए, एक रिवर्स के लिए और एक फॉरवर्ड के लिए। बंद करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस स्टॉप वाले सिग्नल को कट करना पड़ेगा। जैसे ही इमरजेंसी प्रेस करूंगा तो जो पीछे एनसी एलिमेंट है वो ओपन हो जाएगा, ये 24 वोल्ट कट जाएगा, तो ये ड्राइव क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। चलने के लिए क्या होना चाहिए, ये सिग्नल कंटिन्यू आना चाहिए। जब ये सिग्नल आ रहा होगा उस टाइम पे फॉरवर्ड या रिवर्स जो भी कमांड आपकी आएगी उसके अकॉर्डिंग आपकी ड्राइव जो है वो ऑपरेट करना स्टार्ट कर देगी। तो ये था थ्री कंट्रोल वायर, ठीक है जी। अब अगला जो VFD के अंदर रहता है <clears throat> चलाने का मेथड VFD का, वो होता है स्पीड सिलेक्शन का, कि VFD के अंदर मेरे को स्पीड को कैसे सिलेक्ट करना है, स्पीड को कैसे मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ VFD में। देखिए VFD के अंदर जो स्पीड सिलेक्शन है वो अलग अलग मेथड से आप कर सकते हो, ठीक है। स्पीड सिलेक्शन एक तो आपका डिसाइड होगा कि आपको VFD चलाना कैसे है, आपको VFD को फिक्स स्पीड पे चलाना है या आपको VFD को वेरिएबल स्पीड पे चलाना है या फिर आपको VFD को मल्टी स्पीड में चलाना है। आपकी एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट क्या है। देखिए जब आप कहीं पे VFD लगाओगे या आपका VFD कहीं पे लगा होगा तो उसके अंदर जो आपकी स्पीड है वो आपकी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग होगी।
मान लीजिए कोई कन्वेयर वगैरह चल रही है तो मेरे को उसको एक टाइम पे एक फिक्स स्पीड में चलाना है। मान लीजिए मैंने उसकी जो स्पीड है वो मैंने मोटर के आरपीएम 100 सेट कर दिए तो वो 100 आरपीएम पे चलता रहेगा। चेंज करना है तो फिर चेंज करके मैं उसको 200 आरपीएम करने हैं तो उसके बाद फिर वो 200 आरपीएम पे चलता रहेगा। तो ये तो होगी फिक्स स्पीड कि एक टाइम पे मेरे को एक ही स्पीड पे मोटर को चलाना है। दूसरी है वेरिएबल स्पीड कि मेरी जो स्पीड है वो किसी पैरामीटर के विद रिस्पेक्ट चेंज होगी। अब मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल दूं कि मेरे को एक रूम का टेम्परेचर कंट्रोल करना है। मेरे पास एक रूम है, उस रूम के अंदर मैंने एक फ़ैन लगाया है और फ़ैन को मैं चला रहा हूँ VFD से। मैं चाहता हूँ कि जब रूम के अंदर गर्मी बढ़े तो फ़ैन ऑटोमेटिकली तेज़ घूमने लग जाए, जिससे हवा ज़्यादा आए और गर्मी मेरी कम हो जाए। जब गर्मी कम हो तो पंखे की स्पीड है वो कम हो जाए, जिससे कि उसी लेवल पे टेम्परेचर को मेंटेन कर पाऊँ। और ये जो टेम्परेचर है इसका मेरा फीडबैक आ रहा होगा किसी थर्मोकपल से, आरटीडी से, जो भी मैंने सेंसिंग डिवाइस लगा रहा है उससे मेरा फीडबैक आ रहा है। अब यहाँ पे जो आपकी स्पीड होगी वो क्या होगी, वेरिएबल होगी। आपकी वेरिएबल किसके विद रिस्पेक्ट होगी, वो जो थर्मोकपल या जो आपका आरटीडी या जो टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है उसके विद रिस्पेक्ट होगी। कभी आपकी 100 आरपीएम पे घूमेगी, कभी 500 पे, कभी 400 पे, कभी 450 पे, कभी 350 पे, कभी 380 पे। जो आपका टेम्परेचर है उसके विद रिस्पेक्ट आपकी वेरी होती रहेगी, चेंज होती रहेगी, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, वेरिएबल स्पीड बोलेंगे। और तीसरा रहेगा आपका मल्टी स्पीड। मेरे को क्या चलाना है, फिक्स चलाना है मल्टी स्पीड, कि जब मेरी एक इनपुट आए तो मेरी ड्राइव चलने लग जाए 400 आरपीएम पे, दूसरी इनपुट आए ड्राइव चलने लग जाए अपने आप 600 आरपीएम पे, तीसरी इनपुट आए मेरी ड्राइव चलने लग जाए 800 आरपीएम पे। तो इस तरीके से मेरे को मल्टी स्पीड के अंदर फिक्स स्पीड चलानी है, और वो कहाँ पे है, वो इनपुट से डिसाइड हो रही है कि जब ये इनपुट आए फिक्स स्पीड चले इतनी, ये इनपुट आए फिक्स स्पीड चले 600 आरपीएम। तो इस तरीके से ये तीन क्लासिफिकेशन है स्पीड सिलेक्शन के, फिक्स स्पीड, ठीक है जी, वेरिएबल स्पीड और मल्टी स्पीड। I hope आपको समझ में आया होगा फिक्स स्पीड कैसे, वेरिएबल स्पीड कैसे और मल्टीपल स्पीड कैसे। अब देखिए जो फिक्स स्पीड है आप उसको कैसे कर सकते हो। फिक्स स्पीड पे अगर आपको चलाना है, कहीं कन्वेयर वगैरह पे लगा रहे हो, कुछ नॉर्मल एप्लीकेशन आपकी किसी मशीन में कि एक ही रोटेशन पे घूमेगी, तो फिक्स स्पीड में कैसे दे सकता हूँ। फिक्स स्पीड का रेफरेंस देने के लिए VFD के अंदर दो तरीके हैं। एक तो लोकल पोर्ट जो VFD के ऊपर लगा रहता है उससे दे सकता हूँ, और दूसरा रिमोट पोर्ट, कोई एक रिमोट पोर्ट लगा के मैं उससे दे सकता हूँ। और फ्रॉम द डिजिटल की, जो VFD के ऊपर डिजिटल कीपैड रहता है उससे भी मैं फिक्स स्पीड का रेफरेंस सेट कर सकता हूँ। कैसे, अब देखिए मेरे पास यहाँ पे VFD है, इसके ऊपर एक लोकल पोर्ट दे रखा है, इसको मान लीजिए मैंने 10 हर्ट्ज पे सेट कर दिया तो हर बार ये फ्रिक्वेंसी का रेफरेंस 10 हर्ट्ज से लेता रहेगा। अब यहाँ पे आपको एक कीपैड दिखाई दे रहा होगा, इस कीपैड से मान लीजिए मैंने फ्रीक्वेंसी को 20 हर्ट्ज सेट कर दिया तो हर बार ये रेफरेंस कितना लेता रहेगा, 20 हर्ट्ज लेता रहेगा। एक मान लीजिए मैंने कोई रिमोट्स पे पोर्ट लगा दिया, ये मेरे पास एक पोर्ट है, ठीक है, ये मेरी VFD है, इस तरीके से तीन वायर जोड़ के मैंने इस पोर्ट को जोड़ दिया, VFD पे टर्मिनल दिए गए रहते हैं एक्सटर्नल पोर्ट के लिए। अब इस पोर्ट को मैं जितने पे सेट कर दूंगा उसके विद रिस्पेक्ट यहाँ पे उतनी फ्रिक्वेंसी पे हर बार चलता रहेगा।
अब ये तीन तरीके हो गए क्या देने के, फिक्स स्पीड देने के। अब ये फिक्स स्पीड कैसे डिसाइड होगी जी, कहाँ से चलेगा? ये रहेगा आपका VFD के पैरामीटर में डिसाइड। आपके VFD के अंदर एक फिक्स स्पीड का पैरामीटर होगा कि फ्रिक्वेंसी रेफरेंस का पैरामीटर होगा। उस फ्रिक्वेंसी रेफरेंस में वो दे के रखेगा कि आपको फ्रीक्वेंसी का रेफरेंस कहाँ से देना है, लोकल पोर्ट से देना है, ये जो लोकल पोर्ट आपका दे रखा है इससे देना है, या फिर रिमोट पोर्ट से देना है जो रिमोट पोर्ट दे रखा है, या फिर जो डिजिटल कीपैड है इससे देना है। आप जो भी चीज़ सेलेक्ट कर दोगे वहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी आपकी सेट होगी उसके अकॉर्डिंग आपकी VFD जो है वो चलने लग जाएगी, उतनी स्पीड पे आपकी VFD रोटेट करने लग जाएगी। तो ये तो है तीन तरीके से फिक्स स्पीड में VFD के अंदर अपनी चला सकता हूँ। अगला है वेरिएबल स्पीड। वेरिएबल स्पीड देखिए जो चलता है वो एनालॉग सिग्नल के रेफरेंस में चलता है और कम्युनिकेशन से चलता है। वेरिएबल स्पीड कैसे चला सकता हूँ? एनालॉग सिग्नल से और कम्युनिकेशन से। कम्युनिकेशन से कैसे कर सकता हूँ? मेरे पास कोई VFD है उसको मैं plc के साथ जोड़ सकता हूँ या किसी इंटेलिजेंट डिवाइस के साथ या कंप्यूटर के साथ जोड़ सकता हूँ। कोई भी कम्युनिकेशन है मेरा, मान लीजिए मैंने यहाँ plc के साथ जोड़ दिया, ये plc है, इस VFD को मैं plc के साथ एक कम्युनिकेशन केबल के साथ जोड़ दूंगा और फिर कोई भी कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल जो इन दोनों के अंदर अवेलेबल होगा, चाहे वो आर एस टू थ्री टू, चाहे वो आर एस फोर एट फाइव, चाहे वो मोडबस, चाहे वो प्रोफीबस, चाहे वो प्रोफीनेट, उसके अकॉर्डिंग मैं इसको वेरिएबल स्पीड के अंदर चला सकता हूँ। plc के अंदर जो मेरे पैरामीटर होंगे उससे मैं यहाँ पे एक स्पीड भेजता रहूँगा, जितनी स्पीड मैं भेजूंगा, जितनी फ्रिक्वेंसी मैं सेट करना चाहूँगा उस पैरामीटर के अंदर सेट हो जाएगी और उसी के विद रिस्पेक्ट ये जो मेरी ड्राइव है मोटर को चलाना स्टार्ट कर देगी। तो वेरिएबल स्पीड को ऐसे कम्युनिकेशन से चला सकते हैं। और एनालॉग सिग्नल के अंदर क्या होगा, मेरा कोई एनालॉग सिग्नल आएगा वो मेरा VFD से जुड़ेगा। ये एनालॉग सिग्नल या तो मेरा वोल्टेज की फॉर्म में होगा या फिर करंट की फॉर्म में होगा, या तो वोल्टेज होगा जीरो से दस वोल्ट या फिर करंट होगा four to twenty milli ampere. और ये जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगी, जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगी वैसे वैसे आरपीएम बढ़ते चले जाएंगे, या करंट जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे करंट बढ़ते चले जाएंगे। ये जो जीरो से दस वोल्ट है जो plc से आ रही होगी, जैसे जैसे ये कम होगी, या जो करंट है four to twenty milli ampere अगर ले रखा होगा, जैसे जैसे ये कम होगा वैसे वैसे मेरे आरपीएम कम हो जाएंगे। तो ये यहाँ पे स्पीड किसके विद रिस्पेक्ट हो जाएगी, ये जो वोल्टेज या करंट दोनों में से कोई भी जो आप चाहें उसको आप ले सकते हो। ये भी कहाँ पे सेट होगा, पैरामीटर के अंदर सेट होगा, जहां पे मैं सेट कर दूंगा कि ये जो VFD है स्पीड का रेफरेंस कहां से लेगी, फ्रीक्वेंसी का रेफरेंस कहां से लेगी, वोल्टेज की फॉर्म में जो सिग्नल आ रहा है उससे लेगी या करंट की फॉर्म में जो सिग्नल आ रहा है उससे लेगी। तो ये सारा कुछ पैरामीटर के अंदर सेट होता है। जब मैं पैरामीटर करूंगा उसके अंदर बताऊंगा। अभी सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि VFD के अंदर जो वेरिएबल स्पीड है आप वो कैसे कैसे सेट कर सकते हो। मल्टी स्पीड के लिए देखिए क्या होता है, मल्टी स्पीड के लिए आपके VFD के अंदर मल्टी स्पीड के टर्मिनल दिए गए होते हैं। मेरे पास अलग अलग तीन बटन है, मान लीजिए ये मैं एक बटन को जोड़ दूंगा यहाँ पे, इस बटन को जोड़ देता हूँ मैं यहाँ पे, इस बटन को जोड़ देता हूँ मैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, इनके थ्रू मल्टी स्पीड की सेटिंग कर सकता हूँ। सॉरी ये डायग्राम जो है ये गलत आ गया है, ये थ्री वायर कंट्रोल वाला आ गया है। बट यहाँ पे क्या रहता है, मल्टी स्पीड के अंदर अलग अलग टर्मिनल रहते हैं, ऐसे ही तीन बटन रहेंगे, उन तीन बटन की मैं वायरिंग कर दूंगा एक कॉमन के थ्रू। तो जो बटन की इनपुट मेरी हाई होगी, जिस भी बटन की इनपुट मेरी हाई होगी उस इनपुट के अकॉर्डिंग वहां पे पैरामीटर रहेगा VFD के अंदर कि multi speed one, multi speed two, multi speed three. आप जैसी मल्टी स्पीड वन को सेलेक्ट करोगे इनपुट को हाई करोगे तो जितनी पैरामीटर के अंदर आपने स्पीड डाल रखी होगी उतनी वो घूमने लग जाएगा, जितनी दूसरे के अंदर आपने फ्रिक्वेंसी डाल रखी होगी उतना वो घूमने लग जाएगा। तो इस तरीके से मल्टी स्पीड के अंदर मैं सेट कर सकता हूँ। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ फॉल्ट आउटपुट के बारे में कि VFD के अंदर मान लीजिए कोई फॉल्ट वगैरह आ रहा है तो उसका हमें कैसे पता चल सकता है। देखिए फॉल्ट के लिए VFD के अंदर अलग से टर्मिनल दे के रखे जाते हैं, जैसे ये टर्मिनल आप देख रहे हो, यहाँ पे हम फॉल्ट की वायरिंग कर सकते हैं। ये तीन टर्मिनल होते हैं हमारे, ए बी सी में इनको दिया जाता है नाम। तो एक एन ओ रहता है और एक एन सी रहता है। ये एक रिले की आउटपुट रहती है VFD के अंदर। जैसे ही कोई फॉल्ट आता है तो ये जो एन ओ एन सी ये चेंज हो जाते हैं। मान लीजिए अब VFD में आपका कोई फॉल्ट आया तो अभी ए और आप इसको देखोगे तो आपका ये एन ओ है, तो ये एन ओ क्या बन जाएगा, आपका एन सी बन जाएगा। तो इस एन सी से आप कोई plc के अंदर इनपुट दे सकते हो, या कोई आप कहीं हूटर वगैरह बनाना चाहते हो, या कोई रिले वगैरह आप चलाना चाहते हो जिससे आपको पता चल जाए कि ड्राइव के अंदर फॉल्ट आ रहा है, तो उससे आप ले सकते हो। और जो एनसी कॉन्टैक्ट है आपका वो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए आपको ड्राइव का हेल्दी का सिग्नल दे के रखना चाहते हो कि आपने एक इंडिकेटर लगा दिया और आप चाहते हो कि ड्राइव पे अगर कोई फॉल्ट नहीं है, जब तक कोई फॉल्ट नहीं आता ये ड्राइव का हेल्दी का इंडिकेटर मेरा ऑन रहे, ग्लो करता रहे, तो आप क्या करोगे, एनसी के थ्रू वायरिंग कर दोगे। जब तक ड्राइव पे कोई फॉल्ट नहीं आएगा ये क्लोज रहेगा और वो आपका इंडिकेटर जलता रहेगा। जैसे ही कोई ड्राइव पे आपका फॉल्ट आएगा ये क्या हो जाएगा, आपका ओपन हो जाएगा और वो आपका इंडिकेटर बंद हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी ड्राइव पे कोई फॉल्ट आ रखा है। तो इस तरीके से आप जो ये फॉल्ट का आउटपुट के टर्मिनल रहते हैं इनकी फॉल्ट की वायरिंग कर सकते हो। तो ये था इस वीडियो के अंदर मैंने आपको सारी चीज़ें बताई कि कैसे फॉल्ट के ले सकते हो और कैसे क्या कर सकते हो। अब डिस्कस कर लेते हैं कि जब एक नई VFD हम लगाते हैं, एक नई VFD को अगर मेरे को सेट करना है तो उसके अंदर मेरे को कौन से कौन से बेसिक पैरामीटर पहले सेट करने की जरूरत पड़ती है, जो मेरे को बिल्कुल बेसिक तो पता ही होने चाहिए जब एक मैं सिंपल VFD को इंस्टॉल करता हूँ। तो सबसे पहले तो देखिए आपको स्टार्ट कमांड को सेट करने की जरूरत पड़ती है कि आपकी जो स्टार्ट कमांड है वो कैसे रहेगी। ये मैंने पिछले पार्ट के अंदर बता रखी है कि आपकी VFD लोकल से स्टार्ट होगी, रिमोट से स्टार्ट होगी या कम्युनिकेशन से स्टार्ट होगी। वो चीज़ जाके आप पैरामीटर में सबसे पहले सेट करोगी आपकी VFD सेट कैसे होगी। ये चीज़ कहाँ सेट होगी, पैरामीटर के अंदर सेट होगी। कैसे होगी वो मैं अगली वीडियो में आपको करके दिखाऊंगा। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टार्ट कमांड का सिलेक्शन करना है कि VFD आपकी चलेगी कैसे। फिर आपको फ्रीक्वेंसी का सिलेक्शन करना है कि फ्रीक्वेंसी का रेफरेंस कैसे आएगा, जो भी मैंने आपको बताया कि लोकल पोर्ट से आएगा, रिमोट पोर्ट से आएगा, ठीक है जी, या आपका कम्युनिकेशन से आएगा, ठीक है, वेरिएबल स्पीड में चलाना है, मल्टीपल स्पीड में चलाना है या फिक्स स्पीड में चलाना है, जो भी करना है वो आपको सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है कि आपकी ड्राइव आपकी कैसे चलेगी। ठीक है, मल्टीपल के अंदर चलाओगे तो मल्टीपल स्पीड सेटिंग आपको करनी पड़ेगी, उसके अंदर आपको सेटिंग डालनी पड़ेगी मल्टीपल के अंदर जाके कि जब ये इनपुट आएगा तो 800 आरपीएम पे घूमेगी, ये आएगा तो 400 पे, ये आएगा तो 600 पे, वो मल्टीपल स्पीड सेटिंग के अंदर आपको सेट कर देना पड़ेगा। एनालॉग इनपुट अगर सेलेक्ट कर रहे हो तो एनालॉग इनपुट का सिलेक्शन करना पड़ेगा कि वोल्टेज की फॉर्म में आपका एनालॉग आएगा या आपका करंट की फॉर्म में आएगा, वो आपको बताना पड़ेगा। मिनिमम फ्रिक्वेंसी आपको सेट करनी पड़ेगी कि मिनिमम फ्रिक्वेंसी आपकी कितनी रहेगी ड्राइव के अंदर। मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी आपको सेट करनी पड़ेगी कि मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी आपकी कितनी रहेगी।
एक्सेलरेशन कंट्रोल आपको सेट करना पड़ेगा कि कितनी देर में VFD ज़ीरो से मैक्सिमम आरपीएम पे पहुंचेगी। डी एक्सेलरेशन आपको सेट करना पड़ेगा कि कितनी देर में मैक्सिमम से ज़ीरो पे आएगी। तो ये बेसिक पैरामीटर हैं जो आपको VFD के अंदर सेट करने पड़ेंगे जब आप एक VFD को लगाओगे। अगर आप इनको सेट नहीं करोगे तो आप अलग अलग अलार्म या फॉल्ट VFD के अंदर फेस कर सकते हो। तो ये था VFD का पार्ट टू, जिसके अंदर मैंने ऑल थ्योरी को कवर करने की कोशिश की है। अब प्रैक्टिकल बचता है इन सभी सारी चीज़ों का। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वन बाय वन सारी चीज़ें सेट करके दिखाऊंगा। उससे पहले आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि टू वायर कंट्रोल क्या होता है, थ्री वायर कंट्रोल क्या होता है, ठीक है जी, कंट्रोल मेथड क्या होता है, वीएफ कंट्रोल क्या होता है, वेक्टर कंट्रोल क्या होता है। अब ये सिर्फ रह जाता है पैरामीटर के अंदर सेट करना। वो मैनुअल के अंदर लिखी हुई है चीज़, वो सिर्फ पढ़ के सेट करना है, वो मैनुअल को पढ़ना और कैसे सेट करना है वो मैं आपको बता दूंगा। तो ये था VFD का पार्ट टू। वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ अपने इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.